Hello and good evening to all my students present there. कैसे हो सबके सब, फटाफट से बता दो। If my audio and this visual both are clear to you, फटाफट से कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो। Let me see here fast. Oh, that's great, Indian Gamer. As we have not much time, can I watch your old eleven video playlist of last year? Will it be helpful to score good marks? Yes, definitely, Alam. But अगर time नहीं है तो instead of watching the whole eleventh class video playlist, I suggest you to watch the video of Python revision two of twenty-three days master plan Rock in Board series. उसको देखना बच्चे। चलिए, audio visual both are clear. Yes, we are live. That's great, excellent. Good afternoon सभी बच्चों को, गुड इवनिंग, हेलो। चलिए चलो मुझे ये बताओ ज़रा, पहले सेशन लाइक किया कि नहीं किया, सब्सक्राइब करा, वीडियो शेयर करके आई हो ना यहाँ पर? ओ happy birthday Prashant Kumar, God bless you बच्चे। हाँ, thank you Yashasvi, good evening Khushi, hello Yuvraj. चलिए तो अगेन स्वागत है आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे twenty three days master plan rock in board series तैयारी जीत की में। और टुडेज Day fifteen, आज हम जो करने वाले हैं that is one shot of computer network. देखो ये चैप्टर जो है ना थोड़ा क्या पूरा का पूरा आपका थ्योरेटिकल बेस्ड है, राइट। अच्छा आप मुझे ये बताओ ज़रा कि इसकी वेटेज पता है आपको कि ये चैप्टर कितने मार्क्स का आने वाला है? हाँ, हैप्पी होली सभी स्टूडेंट्स को। Thank you Meet. Yes D K कर सकते हो। Thank you Yuvraj. चलो पहले मुझे फटाफट से ये बताओ, क्या आपको पता है कि इस चैप्टर की वेटेज कितनी है? क्या मुझे कमेंट सेक्शन में, चैट सेक्शन में आप ये बता सकते हो कि इस चैप्टर की वेटेज क्या आप लोगों को पता है कितनी है?
यस, जर्नलिसिंग वो तो हमने बाइनरी फाइल वाले जो हमने पी वाई क्यूज करे थे उसमें भी करा था, प्लस हमारा जो C B S E issued sample paper की वीडियो है उसमें भी मैंने कवर करा। Yes, very good. इस चैप्टर की वेटेज देखो कितनी मार्क्स की है, टेन मार्क्स की, ठीक है। अब देखो इसमें आपका पाइथन से कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है ना, my S Q L में आपका पाइथन से कुछ लेना देना है, ठीक है, बट एक वो कनेक्टिविटी वाला आएगा वो थोड़ा रिलेटेड है। तो इस टेन मार्क्स के चैप्टर में फाइव मार्क्स का तो आपका आएगा वो बिल्डिंग वाला क्वेश्चन, ठीक है। हम जब कल पी वाई क्यूज करेंगे उसमें ये कवर हो जाएगा, फाइव मार्क्स वहाँ से आ जाएंगे। फिर इसमें आपका दो या एक फुल फॉर्म आती है, फुल फॉर्म से आपने सारी करनी है, ठीक है। बच गए कितने नंबर, चार, और चार नंबर में से भी या तो आपका एक मार्क्स का कोई क्वेश्चन आएगा या दो मार्क्स का, ठीक है। इसमें आपका लॉन्ग क्वेश्चन कोई नहीं है। सो, बिल्कुल अपनी जो प्रिपरेशन है ना इसी वेटेज के अकॉर्डिंग ही करना कि आपको बिल्डिंग वाले सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, फुल फॉर्म सारी की सारी अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। प्लस जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, अगर आपको फिर भी डाउट है, टाइम बहुत कम है या फिर ये नेटवर्किंग वाला चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है, तो I suggest you कि इस चैप्टर के पी वाई क्यूज कर लो सिर्फ, तो भी ये चैप्टर आप बहुत ईजिली निकाल लोगे, टेन मार्क्स आराम से निकाल लोगे, राइट। चलिए, तो अब अगर हम उसकी बात करें तुम्हारे रॉक इन बोर्ड सीरीज के स्केड्यूल की, today is twenty fourth March, right, Sunday, और आज हम कर रहे हैं हमारा one shot of computer network. कल आप लोगों की क्लास नहीं है, मॉर्निंग में आप लोग होली खेलना, उसके बाद आप लोगों ने सेल्फ स्टडी करनी है, रिविजन करनी है, ठीक है, पूरा दिन होली नहीं खेलनी है। उसके बाद हमारा जो है ट्यूसडे को हम कर रहे होंगे day after tomorrow P Y Qs हम करेंगे computer networking, राइट। फिर तीन दिन में हमारा my S Q L हो जाएगा, दो दिन में कनेक्टिविटी हो जाएगा, राइट। तो अब ज़रा मुझे फटाफट से बता दो कि क्या आप लोग बच्चे सब रेडी हो आज की क्लास के लिए? Are you guys all ready? Are you guys all ready? फटाफट से बता दो बच्चों, क्या स्टार्ट करें? हाँ तो अनमोल शर्मा आप डाउट है दोनों बना सकते हो, वैसे कोशिश करते हैं जो आपका बेस्ट इफेक्टिव मेथड हो वो लोगे। चलो फटाफट से ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, are you guys all ready for today's class? ठीक है, रेडी, वेरी गुड। चलिए तो देखो ये हमारा क्या है करिकुलम, ये टॉपिक्स हमें करने हैं। देखो अगर आप बुक्स उठाओगे या फिर मैं पी वाई क्यूज उठाऊँ ना, तो मुझे वहाँ पर नेटवर्क सिक्योरिटी से लेकर भी आपको लास्ट टाइम था मेरे पास, लास्ट टू लास्ट टाइम, तो उस टाइप के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, ठीक है। तो थ्योरेटिकल नहीं भी कहोगे तो, बट जब हम पी वाई क्यूज करेंगे तो बहुत जो जनरल वाले टॉपिक्स या क्वेश्चंस हैं हम वहाँ पे उसको कवर अप कर लेंगे, ठीक है।
इवोल्यूशन ऑफ नेटवर्किंग पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू computer network हो गया, evolution of networking, ARPANET, N S F net, internet, ठीक है। डेटा कम्युनिकेशन टर्मिनोलॉजीज हमने पढ़नी है। स्विचिंग में सर्किट स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग है मेरे पास, I P address हो गया, ट्रांसमिशन मीडिया हो गया, network devices, network topologies, star, bus and tree topology है, नेटवर्क प्रोटोकॉल, और फिर मेरे पास क्या है, वेब सर्विसेज, राइट। तो देखो सबसे पहले मेरे पास आता है computer network. नेटवर्क मेरे पास क्या होता है, नेटवर्क का मतलब क्या होता है, जब कोई चीज़ आपस में एक दूसरे से कनेक्ट हो जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क। फ्रेंड्स का नेटवर्क होता है, जब आप सारे आपस में बैठ जाते हो, ग्रुप में बैठ जाते हो, आपस में बातचीत करते हो, ठीक है। फोन नेटवर्क फ़ोन से क्रिएट होता है, हम आपस में बात करते हैं। तो सिमिलरली देखो, अब सपोज करो मेरे पास ये फाइव कंप्यूटर्स हैं, राइट। अभी ये सारे के सारे स्टैंड अलोन कंप्यूटर्स हैं। स्टैंड अलोन कंप्यूटर्स मीन्स कि ये आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है, सब अपना अपना काम कर रहे हैं, ठीक है। अब अगर इस कंप्यूटर को इससे डेटा चाहिए या इसको कोई रिसोर्स शेयर करना है, कोई फाइल शेयर करनी है, कोई इंटरनेट शेयर करना है, तो वो कैसे करेंगे, ठीक है। आपस में कनेक्ट तो है नहीं। अब यहाँ पर एक ए कंप्यूटर पर है, एक ई कंप्यूटर पर है, उसको इस सिस्टम की फ़ाइल चाहिए, क्या करेगा वो, यहाँ पर जाएगा, पेन ड्राइव में कॉपी पेस्ट करेगा, वापस आएगा, फिर यहाँ पर कॉपी पेस्ट करेगा, फिर उसको यूज़ करेगा। बैठे बैठे तो यूज़ नहीं हो सकती ना, ठीक है। तो अगर मैं इन सभी कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट कर दूं तो वो मेरा क्या बन जाएगा, एक नेटवर्क, राइट। नेटवर्क का मतलब ही क्या है कि हमें क्या करना है, ये सारे के सारे कंप्यूटर्स आपस में एक दूसरे से क्या हैं, कनेक्टेड हैं, राइट। प्लस अब वो कनेक्ट क्यों है, सो that वो अपना कोई भी डेटा, कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी रिसोर्स को शेयर कर सके, बेनिफिट तभी है, ठीक है। अब इसका सेकंड एग्जांपल देखो आप लोग। फॉर एग्जांपल आप लोगों के स्कूल में रिसेप्शन एरिया पर मेरे पास दो कंप्यूटर्स हैं, ठीक है। रिसेप्शन एरिया पे टू कंप्यूटर सिस्टम्स इनफ है। अब इतना काम नहीं होता तो मेरे पास ना प्रिंटर एक ही रखा हुआ है यहाँ पर, ये एक प्रिंटर है, ठीक है। अब जो पर्सन यहाँ पर बैठे ये प्रिंटर यहाँ से कनेक्ट है, फटाफट से प्रिंट आउट निकाल देगा। जो पर्सन यहाँ पर बैठे है इसको कोई प्रिंट आउट निकालना है, क्या करें, इसकी वायर निकालें यहाँ से, इसकी वायर को ले जाके अपने सिस्टम पर अटैच करें, फिर प्रिंट आउट निकालें, ठीक है। अब क्या ये दोनों सिस्टम वाले पर्सन पूरा दिन क्या वायर ही बदलते रहेंगे? नहीं, वो क्या क्रिएट करेंगे यहाँ पर एक नेटवर्क। तो नेटवर्क मीन्स यहाँ पर आपका जो प्रिंटर है ये भी शेयर हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ फाइल ही शेयर हो सकती है, प्रिंटर भी, कोई भी डिवाइस आप शेयर कर सकते हो। तो जैसे इन्होंने यहाँ पर एक नेटवर्किंग क्रिएट कर ली, वो प्रिंटर वहीं पड़ा है, एक से वायर कनेक्ट है, बाकी दूसरा कंप्यूटर नेटवर्किंग से कनेक्ट हो चुका है, तो वो बैठे बैठे वहाँ पर अपना प्रिंट कमांड दे सकते हैं, राइट। ये तो था एक बेसिक बिल्कुल सिंपल लेआउट, लेआउट नहीं ब्लूप्रिंट आप कह सकते हो, सिंपल लेमन लैंग्वेज में मैंने आपको बता दिया कि computer network क्या होता है, ठीक है। अब इसकी अगर हम डेफिनेशन देखें तो क्या है, जब सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं एक दूसरे से तो वो आपका क्या बना देंगे, नेटवर्क। और वो कनेक्ट हम करते क्यों है, मेन पर्पस क्या रहता है, सो that कोई भी इंफॉर्मेशन हो, कोई भी रिसोर्स हो, कोई भी डिवाइस हम उसको आपस में क्या कर सकें, शेयर कर सकें। ये हमारा क्या बन गया, computer network. अब नेक्स्ट देखो एडवांटेजेस क्या है। First one is resource sharing, next is reliability. कि अगर मेरे मीन्स मेरे सारे कंप्यूटर्स आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड भी हैं तो मैं वहाँ पर रिलायबल that means trust कर सकती हूँ अपने सिस्टम्स पर। कॉस्ट इफेक्टिव कम्युनिकेशन मीडियम, ठीक है। फर्स्ट वन देखो आपका क्या है, resource sharing. Resource sharing means कि जो भी आपके पास प्रोग्राम फाइल्स हैं, डेटा है, कोई भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं, उनको भी आप शेयर कर सकते हो। डजेंट मैटर कि वो फिजिकली एक दूसरे से कितनी दूर हैं। अगर वो सारे ट्वेंटी के ट्वेंटी कंप्यूटर्स आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, यहाँ बैठा हुआ फर्स्ट पर्सन वो दूर के ट्वेंटी सिस्टम से भी अपना डिवाइस को शेयर कर सकते हैं। रीज़न बीइंग that कि वो सारे के सारे आपस में एक दूसरे से कनेक्ट होने चाहिए। सेकेंड क्या है, रिलायबल। अब आपके सपोज कोई बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है, ठीक है, it means to copy the means to keep the copy of a file on two or more different machines, ठीक है। एक आपकी फाइल कोई बहुत इंपॉर्टेंट है या बहुत बार लोगों को चाहिए, आपने क्या किया, सारे कंप्यूटर्स तो कनेक्टेड हैं आपस में एक दूसरे से नेटवर्क के थ्रू, तो आपने क्या किया, वो एक फाइल को काफ़ी सारे सिस्टम पर कॉपी पेस्ट कर दिया, राइट। तो if one of them is unavailable, या तो आपका इस सिस्टम पर कोई दिक्कत आ जाती है, सिस्टम क्रैश हो जाता है, फाइल्स करप्ट हो जाती हैं, फिर कोई भी इशू आता है, तो आपको पता है कि वो दूसरे सिस्टम पर वो फाइल है, मैं वहाँ से उसको एक्सेस कर सकता हूँ, राइट। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है, कॉस्ट इफेक्टिव। अब देखो कोई भी आपके पास देखोगे ना टर्म, वो आपकी एडवांटेज भी हो सकती है, डिसएडवांटेज भी हो सकती है, ठीक है। बस डिफरेंस क्या है कि मैं उसके आगे रीज़न क्या लिख रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसी पॉइंट को लूँ कॉस्ट इफेक्टिव, आप कई जगहों पर देखोगे कि आप इसकी डिसएडवांटेज में पढ़ोगे कि ये कॉस्टली भी है नेटवर्किंग क्रिएट करना। फिर कहोगे मैम एडवांटेज में आप बता रहे हो कि ये कॉस्ट फैक्टर इसमें एडवांटेज है, तो रीज़न बीइंग कि सिर्फ क्या आ जाएगा कि आप उसका एक्सप्लेनेशन क्या दे रहे हो। मैं यहाँ पर क्या कह रही हूँ, एडवांटेज में कॉस्ट फैक्टर क्यों सही है, मीन्स इतनी कॉस्ट क्यों नहीं लगती, क्योंकि देखो अगर मैं इतना बड़ा मीन्स इतना एक्सपेंसिव हमारे जो रिसोर्सेज हैं, हार्डवेयर हो गए, प्रिंटर हो गया, उसको मैं शेयर कर रही हूँ, तो जहाँ मुझे तीन चार प्रिंटर चाहिए थे वहाँ मेरा काम एक प्रिंटर से हो गया, तो that means मेरी कॉस्ट बच गई। ठीक है, नेक्स्ट है मेरे पास कम्युनिकेशन मीडियम। तो नेटवर्किंग के थ्रू मैं एक जगह से दूसरी जगह पर अपने मैसेज भेज सकती हूँ, राइट। नेक्स्ट मेरे पास आता है रिलायबल, मीन्स कि आपकी जो एक ही फाइल है वो काफ़ी सारी जगह लोकेशन पर मैंने सेव कर दी। कोई इंपॉर्टेंट फाइल थी, आप नहीं चाहते कि वो मिसप्लेस हो या फिर करप्ट हो जाए, आपने क्या किया उसको एक ही फाइल को दो से तीन सिस्टम पर कॉपी पेस्ट कर दिया। अब let suppose एक सिस्टम आपका करप्ट हो गया या उसमें वायरस आ गया, किसी कारणवश मुझे वो फाइल उस सिस्टम से नहीं मिल पा रही है, तो आप क्या करोगे, दूसरे सिस्टम से उस फाइल को हम एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट मेरे पास है टाइप्स ऑफ नेटवर्क। तो we are having four types of network. कौन कौन से? PAN, LAN, MAN and then WAN. Full form देख लो चारों की। Personal area network, LAN is local area network, MAN is metropolitan area network and the last one is your WAN, that is wide area network, right. अब सबसे पहले देखो PAN, personal area network. Personal area network क्या होते हैं, आपको अपने फ़ोन से लैपटॉप से आपस में डेटा ट्रांसफ़र करना है बहुत स्मॉलेस्ट स्मॉल डिस्टेंस पर। ब्लूटूथ के थ्रू डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो या आप डेटा केबल के थ्रू डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हो, ठीक है। वो आपका क्या हो गया, पैन, पर्सनल एरिया नेटवर्क। It is a computer network organized around an individual person. It generally covers a range of less than ten meters. इसकी जो रेंज रहती है जनरली कितनी रहती है, लेस देन टेन मीटर्स तक की। ये केबल के थ्रू भी हो सकता है, वायरलेसली भी हो सकता है। केबल के थ्रू अगर मैं बात करूँ तो that means data cable के थ्रू मैं डेटा ट्रांसफ़र कर सकती हूँ। वायरलेस मीन्स ब्लूटूथ, ब्लूटूथ आपका वायरलेस कनेक्टिविटी है, सो इन दोनों के थ्रू मैं अपना डेटा ट्रांसफ़र कर सकती हूँ। दो डिवाइसेस के बीच में आप लोग डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हो, वो सारा आपका किसके अंडर आता है, पैन में, ठीक है। एक लैपटॉप से दूसरे लैपटॉप में डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हो, फ़ोन से लैपटॉप में कर रहे हो, ये सारा आपका किसके अंडर आता है, पैन। नेक्स्ट मेरे पास आता है LAN, and the full form of LAN is local area network.
right. Local area network मेरे पास क्या होता है, जो एक small building within a campus, within an organization जो आपका नेटवर्क होता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जो आप लोगों के स्कूल की बिल्डिंग में क्रिएट होता है या ऑफिसेज में हो गया, ऑफिस बिल्डिंग, स्कूल बिल्डिंग, वहाँ पर जो नेटवर्क क्रिएट होता है वो आपका क्या रहता है, लैन। अब देखो इसका जो डिस्टेंस है not more than five kilometre, इससे ज़्यादा नहीं होगा। अगर आप डिस्टेंस देखोगे ना, आपको कहीं जगह वन किलोमीटर, कहीं जगह अप टू टू, कहीं जगह टेन किलोमीटर इतना मिलेगा, ठीक है। ऑन एन एवरेज आप इसको मान करके चल सकते हो। नेक्स्ट मेरे पास आता है मैन। मैन स्टैंड्स फॉर, इसके फुल फॉर्म क्या है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ये I think visible नहीं होगा, ये कलर है ना, ठीक है। मैं इसलिए इसको क्लियरली लिख रही हूँ सो that आप स्पेलिंग देख लो, metropolitan area network. Metropolitan area network means within a city. जो भी नेटवर्क आपका विद इन अ सिटी होगा वो आपका क्या होगा, MAN. It is a uh, networks cover a group of nearby corporate offices or a city and might be either private or public. Network that is spread over an area as a big city. ठीक है, जो within a city spread होगा वो आपका कौन सा होगा, MAN, that is metropolitan area network. Next मेरे पास आता है WAN. WAN stands for wide area network, right. WAN stands for wide area network. तो wide area network it can be even be a group of LANs, या तो काफ़ी सारे लैंस को कनेक्ट करें आपस में, that are spread across several locations and connected together, right. Internet आप कह सकते हो वैन का एग्जाम्पल है सबसे बढ़िया, all over the world spread है, तो आपका किसका एग्जाम्पल हो गया ये, वैन। ठीक है, इसमें आपका एग्जाम में डिफरेंस भी आ सकता है, ठीक है। देखो सबसे स्मॉलेस्ट लेवल पर तो आपका होगा पैन, उसके बाद आपका क्या आता है लैन, उसके बाद आता है with in a city MAN, और ऑल ओवर the world आपका क्या आ जाता है WAN, that is wide area network. अब इसमें देखो डिफरेंस आपका लैन टू मैन भी हो सकता है, लैन वर्सेस वैन भी आ सकता है, मैन वर्सेस वैन भी आ सकता है, किन्हीं दो में डिफरेंस आ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप फुल फॉर्म तो अपने आप लिख लोगे लैन और वैन का, अगर मैं कंपैरिजन करूँ तो लोकल एरिया नेटवर्क और WAN stands for wide area network.
Next, LAN is spread over a small area within a school campus, within office building. WAN आपका स्प्रेड होता है ओवर अ लार्ज एरिया। अब देखो लैन आपका छोटे स्केल पर है तो इसकी जो सेटअप कॉस्ट होगी वो कम होगी as compare to WAN. WAN आपका all over the world spread है तो ऑब्वियसली इसकी जो सेटअप कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा होगी। It is usually a single network, ये अपने आप में सिर्फ एक नेटवर्क होता है, सिंगल नेटवर्क। वेरएज वैन का मतलब क्या है कि मैं काफ़ी सारे नेटवर्क्स को कंबाइन करके भी एक सिंगल नेटवर्क बना सकती हूँ, and that is known as your WAN, that is wide area network. Next मेरे पास आता है इवोल्यूशन ऑफ नेटवर्किंग, मीन्स कि आपका इंटरनेट आया कहाँ से। सबसे पहले मेरे पास एक टर्म आती है अर्पानेट। अर्पानेट की फुल फॉर्म होती है एडवांस्ड रिसर्च, यहाँ नीचे लिखी हुई है, ठीक है, advanced research project agency network. Full form अच्छे से कर लेना, ठीक है। सबसे पहले मेरे पास क्या आया था, अर्पानेट आया था, बिल्कुल ये डिफेंस मिलिट्री पर्पस के लिए था, आम लोगों के लिए नहीं था। U S department of defence ने इसको डेवलप किया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट, ये I think I am not sure but ये नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अराउंड आया था, राइट। उसके बाद नाइनटीन एटीज़ के बाद हमारे पास क्या आया, N S F net. N S F की फुल फॉर्म होती है नेशनल साइंस फाउंडेशन। इस टाइम पर जो एन एस एफ नेट आया, इन्होंने ये एकेडमिक से रिलेटेड या रिसर्च स्टूडेंट्स हो गए, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, वहाँ पर जो एक नेटवर्क था वो बनाया, ठीक है। स्टार्टिंग में नॉर्मल पीपल के लिए नहीं था, सिर्फ किसके लिए था, डिफेंस और ये मिलिट्री पर्पज़ के लिए था। उसके बाद एन एस एफ नेट वालों ने मिड नाइनटीन एटीज़ में लॉन्च किया N S F net, that is National Science Foundation. तब ये जो नेटवर्क था ना, तो इसको कौन कौन यूज़ कर रहे थे, एकेडमिक पर्पज़ के लिए था, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, स्कूल स्टूडेंट्स हो गए, रिसर्चर्स हो गए, राइट, वो सब यूज़ कर रहे थे, इंजीनियर्स हो गए, वो सब यूज़ कर रहे थे, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, हाँ, N S F net strictly use for academic and engineering research वगैरह के लिए यूज़ किया जाने लगा। फिर हमने देखा इतना पॉपुलर हो गया, इतना पॉपुलर हो गया था, फिर इसको जो है नॉर्मल आम जनता के लिए लाया गया, ठीक है। तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में सबसे पहले first network came into existence, ARPANET. उसके बाद मिड एटीज़ में हमारे पास कौन सा है, N S F net, that is National Science Foundation network, right. Clear हुआ सभी स्टूडेंट्स को यहाँ तक? Is it clear till here? फिर हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पर आएंगे, that is data communication terminologies. क्या ये सभी बच्चों को यहाँ तक क्लियर है? फटाफट से बता दो ज़रा, फटाफट से बता दो मुझे, is it clear till here?
Clear, very good, crystal clear, that's great, excellent. चलिए नेक्स्ट मेरे पास आती है डेटा कम्युनिकेशन टर्मिनोलॉजीज। इसमें हमने क्या क्या पढ़ना है, चैनल क्या होता है, बैंडविड्थ क्या होता है, बॉड रेट क्या होता है, डेटा ट्रांसफर रेट क्या होता है, ये सब पढ़ोगे, ठीक है। डेटा ट्रांसफर रेट को हम डी टी आर भी कहते हैं। वैन और मैन में डिफरेंस बता दीजिए। वैन मैन के फुल फॉर्म लिख लोगे। वैन आपका all over the world area spread रहता है, मैन आपका with in a city. Journalism आपको एक बार C B S E issued sample paper वाली वीडियो चेक करो, उसमें मैंने ये वाला क्वेश्चन प्रैक्टिकल एक्सप्लेन किया हुआ है बच्चे, एक बार चेक करो, नहीं होता तो I will explain. अब देखो नेक्स्ट मेरे पास आता है चैनल क्या होता है। It is the medium use to carry information और data from one point to another. यहाँ से सेंडर ने ये रिसीवर को डेटा भेजना, ठीक है, तो it is the medium used to carry information, कि किसके थ्रू, कौन से मीडियम के थ्रू मुझे डेटा भेजना है, वो आपका क्या होता है, चैनल। फिजिकल मीडियम, लाइक आपने ये पढ़ोगे ना transmission medium, guided unguided media, ठीक है, तो ये हमारा क्या है, चैनल एक मीडियम बताता है कि मुझे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर अगर डेटा ट्रांसफ़र करना है तो आप क्या किसके, उसको हम क्या बोलते हैं, इस मीडियम को चैनल। फिजिकली आप वायर कनेक्ट करके भी डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो, वायरलेसली भी कर सकते हो विदाउट एनी वायर, उसको हम क्या कहते हैं, channel. With in states WAN हो जाएगा बेटा। चलो नेक्स्ट आपका आता है बॉड रेट। बॉड रेट देखो क्या होता है, it is a unit, unit unit समझते हो ना, जो किसी चीज़ के पीछे लगाते हैं, use to measure the speed of signalling और data transfer equals to the number of pulses और बिट्स पर सेकेंड। मीन्स ये आपका क्या मेजर करता है, स्पीड ऑफ सिग्नलिंग और डेटा ट्रांसफर, कितनी स्पीड आ रही है उसको मेजर करेगा, B P S, K B P S, G P S, right. तो ये आपका क्या है, बॉड रेट। नेक्स्ट मेरे पास आता है बैंडविड्थ। अब देखो बैंडविड्थ क्या होता है, अगर मैं इसका एग्जांपल लूँ, वहाँ फॉर एग्जांपल देखो, जिसकी जितनी ज़्यादा बैंडविड्थ होगी उसकी उतनी ज़्यादा स्पीड होगी, ये चीज़ पता है आप लोगों को। अगर हम नेट की बात बात भी करते हैं, हम देखते हैं ना, पूछते हैं बैंडविड्थ कितनी है इसकी, तो that means जितनी ज़्यादा बैंडविड्थ है उतना अच्छे से वो वर्क करेगा, उतनी ज़्यादा ही उसकी क्या होगी, स्पीड भी होगी। तो डेटा ट्रांसफर रेट that, यहाँ से पढ़ो बैंडविड्थ की definition, it is directly proportional to the Amount of data transmitted और received per unit time, कि आपने उस पर यूनिट टाइम में कितना अमाउंट ऑफ डेटा ट्रांसफ़र किया या रिसीव किया, ठीक है। बैंडविड्थ क्या हो गई, कितना अमाउंट ऑफ डेटा आपने या तो रिसीव किया या फिर ट्रांसफ़र किया, उसको हम क्या बोलते हैं, बैंडविड्थ, ठीक है। अब देखो अगर आपने कोई इमेज फाइल डाउनलोड करनी है फटाफट से डाउनलोड हो जाएगी। वहीं अगर आप कोई वीडियो फाइल या एनिमेटेड मूवीज डाउनलोड करते हो, काफ़ी बड़ी फाइल साइज है तो टाइम लगेगा, उसके लिए मुझे बैंडविड्थ ज़्यादा चाहिए, that means high speed चाहिए, ठीक है। High bandwidth channels are called broadband channels, और जिनकी बैंडविड्थ कम होती है उसको हम क्या बोलते हैं, narrow band channels. Bandwidth refers to the difference between the highest and lowest frequency of a transmission channel. तो अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो this is the proper definition of bandwidth. It is directly proportional to the amount of data transmitted और received per unit time. Per unit time में आपने कितना अमाउंट ऑफ डेटा रिसीव किया है या फिर ट्रांसफर किया है, उसको हम क्या बोलते हैं, बैंडविड्थ, ठीक है। इसको हम मेजर किस में करते हैं, ये इसकी मेजरिंग यूनिट्स हैं, hertz, kilo hertz, mega hertz, K H Z, M H Z, H Z, right. ये जो हर्ट्स होती है I think frequency को मेजर करने की यूनिट होती है, राइट। चलिए नेक्स्ट मेरे पास आता है data transfer rate. Data transfer rate means it identifies the number of data elements sent in one second. एक सेकंड में आपने नंबर ऑफ डेटा एलिमेंट्स कितना बिट सेंड किया, उसको हम क्या कहते हैं, data transfer rate. Represents amount of data transfer per second by a communication channel और computing storage device. Means per second, एक सेकंड में आपने कितना अमाउंट ऑफ डेटा ट्रांसफर किया है उसको हम क्या कहते हैं, डेटा ट्रांसफर रेट। इसको जो मेजर करने की यूनिट्स है बी पी एस। देखो जहाँ पर स्मॉल बी पी एस है, स्मॉल बी है, that means bits per second. जहाँ पर कैपिटल बी है तो यहाँ पर बी का मतलब क्या है, बाइट्स पर सेकेंड, राइट। तो अगर मैं बात करूँ K B P S, small K B P S है तो किलो बिट्स पर सेकेंड। वहीं अगर मैं बात करूँ कैपिटल बी के साथ तो that means kilo bytes per second. G B P S gigabits per second, T B P S terabits per second. Capital में बी कर दूं तो गीगा बाइट्स पर सेकेंड या फिर terabytes per second, right. Next term मेरे पास आती है इंटरनेट। इंटरनेट सभी को पता है क्या होता है, it is a network of networks. काफ़ी सारे नेटवर्क आपस में कनेक्ट करके वर्ल्ड वाइड मेरा क्या बन जाता है, इंटरनेट बन जाता है, ठीक है। ये आपका बेसिकली किस प्रोटोकॉल पर वर्क करता है, टी सी पी I P. कोई भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से एक्सचेंज कर सकते हो। अब देखो इंटरनेट पे आपका काम किस तरीके से करता है, ठीक है। ये फ्लो चार्ट समझने से पहले मैं आपको एक चीज़ प्रैक्टिकली बताती हूँ, राइट। अब सपोज करो मेरे पास ये कुछ कंप्यूटर सिस्टम्स हैं जिन्होंने अपना डेटा ट्रांसफ़र करना है एक दूसरे को। एक ये हो गया, next is this one, next is this suppose, ठीक है। अब ये सारे के सारे कंप्यूटर्स आपस में क्या हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड है। That means इन्होंने अपना क्या बना रखा है, नेटवर्क क्रिएट कर रखा है। अब देखो इंटरनेट पे डेटा किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है। सपोज इस सोर्स कंप्यूटर ने, ये आपका डेस्टिनेशन कंप्यूटर है या फिर रिसीवर, इसको डेटा सेंड करना है, ठीक है, ये डेटा सेंड करना है उसने ए बी सी डी। तो जो भी डेटा होगा मैं पहले उस डेटा को डिवाइड करूंगी स्मॉलर पार्ट्स में। Data is divided into smaller parts, और जो ये स्मॉलर पार्ट्स होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, पैकेट्स, राइट। तो यहाँ पर मेरे पास सपोज एक पैकेट था, ए इस रूट से जा रहा है, अब वो पैकेट्स मीन्स जो हमारा मैसेज था वो डिफरेंट पैकेट्स में डिवाइड हो गया। अब वो पैकेट्स जो है डिफरेंट डिफरेंट रूट फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। मीन्स ए मेरा यहाँ से जा रहा है, बी यहाँ से जा रहा है, सी यहाँ से जा रहा है, डी यहाँ से जा रहा है, ठीक है। ये पहुँचा, अब इसके पास ए और डी आ गया, ठीक है। फिर ये वाला पैकेट यहाँ से यहाँ पहुँचा, सी आ गया, फिर ये बी आया यहाँ से यहाँ पर। अब ये पैकेट जिस सीक्वेंस में था उस सीक्वेंस में रिसीव नहीं हुआ ना, तो यहाँ पर मेरा काम आता है T C P protocol, transmission control protocol. वो क्या करेगा, रिसीवर एंड पे ये सारे के सारे पैकेट्स को रीअसेंबल करेगा, प्लस चेक करेगा कि कोई पैकेट मिसिंग तो नहीं है, कोई पैकेट करप्ट तो नहीं है। अगर ऐसा है तो वापस से वो सेंडर को बोलेगा और सेंडर मुझे वो वाला पैकेट दोबारा से सेंड करेगा, राइट। तो ये चीज़ क्लियर है सभी बच्चों को। और I P का काम क्या है, टी सी पी का काम पता लग गया मेन रोल कि आप क्या, वो, वो क्या करेगा, अपना जो डेस्टिनेशन सिस्टम है, रिसीवर जहाँ पे पैकेट्स पहुँचने थे उस एंड पर सारे के सारे पैकेट्स को रीअसेंबल करेगा और एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करेगा, because वो आ, आपके आउट ऑफ ऑर्डर रिसीव होते हैं, तो ये उसको एक ऑर्डर में करेगा, ठीक है। और प्लस अगर देखेगा कोई पैकेट मिसमैच है, करप्ट है, मिसिंग है, तो सेंडर को रिक्वेस्ट भेजेगा और सेंडर वो पैकेट वापस से सेंड करेगा। ये सारा काम कौन करता है रिसीविंग एंड पे, T C P, that means transmission control protocol. I P क्या काम करता है, internet protocol. I P address देखता है, ये ये देखेगा कि मेरे को वो जो पैकेट्स आ रहे हैं ना पहुंचाने के सिस्टम तक हैं, ठीक है।
चलो अब एक बार ज़रा इसको रीड आउट करो। मैसेज फ्रॉम सोर्स कंप्यूटर से मैसेज जाएगा, उस मैसेज को आप डिवाइड करोगे स्मॉल पार्ट्स में, उन स्मॉल पार्ट्स को हम क्या कहते हैं, packets. Each packet is given a number. जैसे मैंने ए बी सी डी लिख दिया था ना, ऐसे ही आप हर एक पैकेट को पैकेट I D या फिर नंबर दे सकते हो। All packets are sent to destination, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है वो सेम रूट फॉलो करें, डिफरेंट डिफरेंट रूट से भी वो जा सकते हैं। Destination receives packets in random. जो आपका डेस्टिनेशन सिस्टम है उसको पैकेट तो रिसीव होते हैं बट वो आउट ऑफ ऑर्डर रिसीव होते हैं, मीन्स एक प्रॉपर सीक्वेंस में नहीं होते। तो if a packet is garbled or lost it is demanded again, तो वो सेंडर से रिक्वेस्ट करके दोबारा से मंगवाए जाते हैं। Packets are reassembled and original messages obtained. ये काम इतने विद इन सेकेंड्स होता है कि आप लोग जब भी कुछ डेटा ट्रांसफ़र होता है ना, हमें पता ही नहीं लगता कि कब वो पैकेट्स में डिवाइड हुआ, कब हमने उसको सेंड किया। तो यहाँ पर जो आपका इंटरनेट के में प्रोटोकॉल यूज़ होता है, communication protocol, that is T C P I P, ठीक है, Transmission control protocol and I P stands for internet protocol. T C P की फुल फॉर्म क्या होती है? Responsible for dividing messages into packets and reassembling the same at destination. यहाँ पर पैकेट्स को डिवाइड करना मीन्स मैसेज को डिवाइड करना पैकेट्स में और रिसीविंग साइड पर उन पैकेट्स को कंबाइन करना मैसेज में। ये काम कौन करता है? T C P. I P क्या काम करता है? It is responsible for handling the address of destination computer so that each packet is routed to its proper destination. ये हर एक पैकेट का एड्रेस देखता रहता है और देखता है कि किस सिस्टम तक मुझे ये पैकेट पहुंचाना है, राइट। यहाँ तक क्या सभी बच्चों को क्लियर है? फिर हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, that is switching technique. Is it clear? फटाफट से बता दो। How to apply sample paper and when to apply. Apply मतलब प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, क्या दिक्कत है? पाइथन वाला सारा कंप्लीट हो गया हमारा, कर दो sample paper solving start. Yes, very good. चलिए नेक्स्ट हमारे पास आते हैं टाइप्स ऑफ स्विचिंग टेक्निक। अब देखो स्विचिंग टेक्निक का मतलब क्या है, पहले हाँ पहले इसकी डेफिनेशन देखो, स्विचिंग टेक्निक्स होता क्या है, फिर हम आगे पढ़ेंगे, राइट। टी सी पी और I P का फंक्शन सेम का है, अभी तो मैंने बताया डी के कि भाई टी सी पी आपका क्या काम करेगा, पैकेट्स को असेंबल और रीअसेंबल करेगा, ठीक है। और I P तो ये देखेगा, I P address check करेगा कि किस डेस्टिनेशन तक मुझे वो पैकेट्स पहुंचाने हैं। हाँ, केबल लेआउट वाले क्वेश्चन हम कल करेंगे। नाम देखो अपना, क्या मैंने सही पढ़ा क्या इसको, शैतान सिंह है। चलिए।
नेक्स्ट देखिए मेरे पास स्विचिंग टेक्निक की डेफिनेशन क्या है। Switching techniques are used for transmitting data across network. अब तक तो मैं क्या कह रही हूँ, यहाँ से यहाँ तक मुझे डेटा ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। जो हमने पैकेट्स के थ्रू ट्रांसफ़र करा वो भी एक टेक्निक है। कि अब मैं बताऊंगी स्विचिंग टेक्निक में कि जो हम नेटवर्क में डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो किस तरीके से ट्रांसफ़र कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर मेरे पास आता है सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग और पैकेट स्विचिंग, तीन टाइप की टेक्निक्स हैं, ठीक है। आपके सिलेबस की अगर मैं बात करूँ तो I think यहाँ पर आपको ना I think दो टेक्निक्स मेंशन है, सर्किट स्विचिंग और पैकेट स्विचिंग, बट हम लोग तीनों कर लेंगे, मैसेज स्विचिंग भी कर लेंगे, राइट। चलिए, तो सर्किट स्विचिंग देखो सबसे पहले क्या होती है। सर्किट स्विचिंग में जिस जिसने डेटा ट्रांसफ़र करना है जहाँ जहाँ से जहाँ तक, ठीक है। अब सपोज करो इस सिस्टम ने इसको डेटा ट्रांसफ़र करना है, तो एक direct end to end path establish हो जाएगा दोनों सिस्टम के बीच में, राइट। ऐसा नहीं है कि वो डेटा यहाँ से यहाँ आएगा फिर यहाँ से यहाँ आ जाएगा, नहीं। पैकेट्स में तो क्या है, पैकेट स्विचिंग अभी मैंने क्या बताया था, डिफरेंट डिफरेंट रूट्स को फॉलो करके होते हुए डेटा पहुँच रहा है। सर्किट स्विचिंग में क्या है, इसने इसको डेटा ट्रांसफ़र करना है, डायरेक्ट कनेक्शन एस्टेब्लिश होगा दोनों के बीच में। जैसे लैंडलाइन टेलीफोन में होता है ना, जिसने जिससे बात करनी है डायरेक्ट वो कनेक्शन आपका एक क्रिएट हो जाता है। तो in the circuit switching technique first the complete end to end transmission path between the source and the destination computer established and then message is transmitted across the path. Source means जहाँ से डेटा भेजना है, डेस्टिनेशन मीन्स जहाँ पर मुझे भेजना है, जो रिसीविंग एंड है, ठीक है। अब इसका मेन एडवांटेज क्या रहता है सर्किट स्विचिंग का, कि अब बीच में कोई इंटरमीडिएट सिस्टम तो है नहीं, डायरेक्ट कनेक्शन है बीच में, तो यहाँ पर मुझे गारंटीड डिलीवरी ऑफ मैसेज पता लग जाए, मुझे पता लग जाता है गारंटीड कि मेरा मैसेज वहाँ रिसीविंग एंड तक पहुँचा है या नहीं पहुँचा, ठीक है। ये जनरली आपका यूज़ होता है वॉइस कम्युनिकेशन में। अब अगर आपको किसी से फ़ोन पे बात करनी है तो ऐसा तो है नहीं कि आपको डायरेक्ट ही बात करते हैं एक दूसरे से, ऐसा तो है नहीं किसी और के थ्रू बात अपना करके मैसेज पहुंचाते हो, अनटिल एंड अनलेस आपकी उससे लड़ाई ना हुई हो, राइट। Now see here, अब सपोज इसने यहाँ पर डेटा ट्रांसफ़र करना है, ठीक है, तो डायरेक्ट एंड टू एंड एक पाथ इस्टेब्लिश हो जाएगा इन दोनों सिस्टम्स के बीच में। This is known as circuit switching. Next मेरे पास आता है पैकेट स्विचिंग। पैकेट स्विचिंग क्या कहते हैं, in this switching technique fixed size of packet can be transmitted across the network. कि आपके जो पैकेट्स हैं मीन्स जो आपका मैसेज है different size of different parts में डिवाइड कर दिया जाता है, उनको हम पैकेट्स बोलते हैं। तो पैकेट्स के फॉर्म में आपका जो डेटा है वो ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। सपोज मुझे एक मैसेज सेंड करना था, उसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, पैकेट वन और पैकेट टू। पैकेट वन ने क्या करा, ये वाला रूट फॉलो करा, यहाँ से देखो ये मैसेज ट्रांसफ़र हुआ। ये पैकेट टू ने ये वाला रूट फॉलो करा, फिर यहाँ पर जा कर के मेरा मैसेज ट्रांसफ़र हो गया। नेक्स्ट मेरे पास आता है मैसेज स्विचिंग। मैसेज स्विचिंग के लिए आपने जो टर्म ध्यान रखनी है that is, ये आपका किस पर बेस्ड रहता है, स्टोर एंड फॉरवर्ड कंसेप्ट, ठीक है। Store and forward, store and forward का मतलब क्या होता है कि जो भी मुझे मैसेज सेंड करना है पहले वो एक जगह पर स्टोर होगा, फिर हम उसको आगे क्या करेंगे, फॉरवर्ड करेंगे। स्टोर कहाँ पर होता है, इंटरमीडिएट बफर में। In the message switching technique no physical path is established between sender and receiver in advance. कोई आपका end to end path establish नहीं होता। Thus each node receives the entire message. जो भी नोड बीच बीच में आ रही होंगी वहाँ पर वो मैसेज आएगा। अब सपोज करो, अगर मैं बात करूँ इस तरीके से, ठीक है, ये सपोज ये मेरे पास है। अब मुझे जो डेटा है ना वो ये आपस में कनेक्टेड है, नेटवर्क बन गया, राइट। अब मेरे पास क्या टास्क है कि इसने डेटा भेजना इसको और ये वाला रूट फॉलो करके, राइट। तो अब ये क्या करेगा, इसने इसको डेटा ट्रांसफ़र किया, इसके पास डेटा आया, इसने देखा कि क्या वो मेरे लिए है या नहीं है। कैसे देखेगा, with the help of I P address. इसने देखा नहीं मेरे लिए नहीं है ये डेटा, तो इसने क्या किया, इसको मैसेज को यहाँ पर स्टोर किया अपने बफर में और इसको आगे क्या कर दिया, फॉरवर्ड कर दिया, राइट। उसके बाद यहाँ पर इसके पास मैसेज पहुँचा, इसने देखा कि हाँ ये तो वही I P address है जो मेरा है, तो that means ये मैसेज इसी के लिए था। Let suppose इस पर ना पहुँचा करके मुझे वो मैसेज इसको भेजना था इस पाथ के थ्रू। इसने देखा कि I P address different है, मेरे लिए नहीं है, तो इसने भी यहाँ पर क्या किया, मैसेज को स्टोर किया और आगे क्या कर दिया, फॉरवर्ड कर दिया। फिर इसके पास मैसेज पहुँचा, इसने I P address देखा, हाँ ये तो मेरे लिए मैसेज, तो ये मीन्स उस मैसेज को रीड आउट कर लेगा, राइट। चलिए मैसेज स्विचिंग क्लियर हो गया। स्टोर एंड फॉरवर्ड कंसेप्ट के बेस पर ये यूज़ होता है। अब सपोज इसने डेटा ट्रांसफ़र करना, स्टोर करेगा, फॉरवर्ड करेगा, यहाँ पर आया स्टोर करेगा, फॉरवर्ड, स्टोर करेगा, फॉरवर्ड, फिर ये डेस्टिनेशन तक यहाँ पर पहुँच गए।
राइट। अब नेक्स्ट मेरे पास आता है ट्रांसमिशन मीडिया। अब ट्रांसमिशन मीडिया क्या है मेरे पास, कि मैं कौन सा मीडियम यूज़ कर रही हूँ। Transmission media is what medium over the messages are transmitted, कि मैं कौन सा मीडियम यूज़ करके जो अपना मैसेज ट्रांसफ़र करूँगी। अभी हमने वो पढ़ा था ना चैनल क्या होता है, so communication channel is also called as a medium, उसी को हम क्या बोलते हैं, medium. Different media have different properties and used in various different purposes, ठीक है। अब देखो मेरे पास दो टाइप के ट्रांसमिशन मीडिया है, guided that means wired, wired means cable वाले, तार वाले जिसको आप बोलते हो, ठीक है। अनगाइडेड मीडिया या फिर आप कह सकते हैं wireless media, right. Now see this transmission media. सबसे पहले मेरे पास कौन सा आता है, वायर्ड या फिर गाइडेड मीडिया। नेक्स्ट मेरे पास आता है सेकेंड वायरलेस या फिर मेरे उसी को हम क्या बोलते हैं, अनगाइडेड मीडिया, राइट। अब जो आपका वायर्ड मीडिया होता है, this is further categorized into three parts. कौन कौन से, twisted pair cable, coaxial cable, optical fibre cable, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास आता है इंफ्रारेड, ये आपका किस में आता है, वायरलेस में। Microwave, radio waves and the last one is the satellite. अब देखो ट्विस्टेड पेयर केबल, ट्विस्टेड का मतलब क्या होता है, लाइक like मेरे पास ये एक वायर है, इसको मैंने ट्विस्ट कर दिया एक दूसरे के ऊपर, एक डी एन ए टाइप स्ट्रक्चर होता है ना, ठीक है। ये हमारी क्या होती है, ट्विस्टेड पेयर केबल। अब ट्विस्टेड पेयर केबल अगर मैं बिल्कुल सिंपल लेमन लैंग्वेज में बोलूँ तो बहुत ही ज़्यादा cheap, that means less expensive, और स्पीड भी कम होती है इसकी, लेस एक्सपेंसिव होती है, लेस कॉस्ट होती है इसकी, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होती है ये, ठीक है। मीन्स एक तरीके से कह लो मेरे किसी काम की नहीं है, क्योंकि ना तो इसकी स्पीड ज़्यादा है, ठीक है, इसमें डेटा भी लॉस हो जाता है, सिक्योर भी नहीं रहता है और कॉस्ट भी कम है। अगर मेरे पास इकोनॉमिक फैक्टर देखना है, कॉस्ट की दिक्कत है, तो then I can go with twisted pair cable, right. उसके बाद मेरे पास आता है कोएक्साइल केबल। कोएक्साइल केबल आप देखोगे जो आप लोगों के, अब तो हमारे पास टाटा स्काई वगैरह आ गया ना, पहले जब केबल थे ना टीवी केबल, तो वहाँ पर हमारी ये कोएक्साइल केबल यूज़ होती थी, ठीक है। फिर मेरे पास आता है ऑप्टिकल फाइबर, ये बहुत बढ़िया केबल है, इसकी कॉस्ट ज़्यादा है, कॉस्ट ज़्यादा है तो ये मुझे स्पीड भी बहुत ज़्यादा दे रहा है, ठीक है। ये सारे हम वन बाय वन अब डिस्कस करेंगे। फर्स्ट वन देखो, twisted pair cable. It consist of two identical one M M thick copper wires होती हैं। ये टू मीन्स एक ये वाइट वाली एक ऑरेंज वाली, ठीक है। आपने अपने घरों में देखी होगी जनरली इलेक्ट्रिक वगैरह में यूज़ होती है, इलेक्ट्रिक वायर्स जो आपकी होती हैं, ठीक है। These are your twisted pair cable और ये आपस में ट्विस्ट होती हैं एक दूसरे से, मीन्स हमने इसको ट्विस्ट कर रखा है ना एक दूसरे के ऊपर। The twisted pair cables are twisted in order to reduce the cross talk, And electromagnetic induction. Cross talk देखो क्या होता है, सपोज मेरे पास ये वायर है, एक तो है कि मैं इसी के थ्रू डेटा ट्रांसफ़र कर रही हूँ, ठीक है, यहाँ पर डेटा सिक्योर नहीं है मेरा, तो मैंने क्या किया, इसको दूसरी वायर लेकर के एक तरीके से इसको एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ट्विस्टेड पेयर केबल। एडवांटेजेस क्या है, इजी टू इंस्टॉल है, कोई दिक्कत नहीं, मेंटेन करना इजी है, it is very inexpensive, इसकी जो कॉस्ट है बहुत कम होती है, ठीक है। डिसएडवांटेज देखो, it is incapable to carry a signal over long distances without the use of repeaters. Repeaters भी आगे हम पढ़ेंगे क्या होता है, जनरली सिग्नल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए यूज़ होते हैं, बट अगर मैं अपनी ट्विस्टेड पेयर केबल की बात करूं तो ये अगर मुझे लॉन्ग डिस्टेंस पर डेटा ट्रांसफ़र करना है तो मैं इसको यूज़ नहीं कर सकती, तो उसको दूर से ही टाटा बाय बाय, ठीक है। Due to low bandwidth, speed कम है, these are not suitable for broadband application, because broadband तो स्पीड मांगते हैं और इसकी बैंडविड्थ कम है ट्विस्टेड पेयर केबल की, तो ये उस जगह पर आपकी सूटेबल नहीं होती। नेक्स्ट मेरे पास आता है कोएक्साइल केबल। देखो ये ऐसी दिखती है coaxial cable. Even you won't believe, जब हमारे पास टीवी केबल हुआ करता ना उस टाइम पर, तो जैसे वो मेन केबल की वायर से अपने टीवी की वायर जोड़ते हैं ना, तो उस टाइम पर मैंने भी एक बार इसको जोड़ा था, ठीक है। तो अब मुझे पता लग रहा है कि हाँ वो हमारी कोएक्साइल केबल थी। देखो मेन ये आपका सेंटर कंडक्टर रहता है, ठीक है। इसको पता है कैसे करते हैं, पहले हमने ये ब्लैक वाला पार्ट कट किया था, फिर इसके ऊपर ये एक शील्ड होती है, ठीक है, फिर एक सिल्वर कोटिंग होती है फॉइल शील्ड, इसको हटा करके फिर ये वाइट वाला पार्ट आता है, ठीक है, फिर इसको एक्चुअल में हम उससे कंबाइन करते हैं वो केबल वाली वायर से, इस गोल्डन वाले को, ठीक है, सेंटर कंडक्टर जो है ये हमारा, इसके प्रोटेक्ट के लिए हमें एक ये आगे वाइट वाला पार्ट दिया गया है, फिर एक फॉइल शील्ड होती है इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, राइट, फिर एक ब्रेडेड शील्ड होती है गोल्डन कलर का, फिर ये आउटर जैकेट से इसको हम क्या करते हैं, ये प्रोटेक्ट करते हैं, right. Now see this, it consists of a solid wire core surrounded by one or more foil or braided wire shield. Each part is from the other by some kind of plastic insulator. It is, it is mostly used in cable wire. ठीक है, यहाँ पर भी मेंशन कर दिया कि हमारी जो केबल की वायर्स होती है ना, टीवी केबल्स की, वहाँ पर ये जनरली यूज होता है। Now see this advantage. अब देखो इसकी जो कॉस्ट है ट्विस्टेड पेयर केबल से थोड़ी सी ज़्यादा है। अगर मैं उसकी बात करूँ स्पीड की, ट्विस्टेड पेयर केबल से स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा है। ऐसे ही मैं आगे फाइबर ऑप्टिक केबल पढ़ूंगी, उसकी स्पीड आपकी कोएक्साइल से ज़्यादा होगी, कॉस्ट उससे ज़्यादा होगी, तो इसी सीक्वेंस में है ये। Data transmission rate is better than twisted pair cable. It provides a cheap means of transporting multi-channel transmission television signals around metropolitan area. इसकी डिसएडवांटेज क्या है, देखो स्पीड दे रहे तो थोड़ी तो एक्सपेंसिव होगी ही है, difficult to manage and reconfigure. Next मेरे पास क्या आता है, ऑप्टिकल फाइबर केबल।
ऑप्टिकल फाइबर केबल देखो हम जनरली हम लोग तो नहीं यूज़ करते हैं, जो बड़े बड़े कंपनी ऑर्गेनाइजेशंस होती है ना, जो I S P provide करती हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हो गए, ये लोग यूज़ करते हैं। आपने देखा होगा ना वो खड्डे खोद के जो वायर्स बिछा रहे होते हैं सारी, जहाँ पर स्पीड बहुत ज़्यादा चाहिए, वहाँ पर ही आपकी वहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर यूज़ होती है, right. तो an optical fibre consist of thin glass fibres that can carry information in the form of visible light. इस तरीके से वो दिखती है हमें। Transmit data over long distance with high security. ये मुझे सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर रहा है, लॉन्ग डिस्टेंस में मैं डेटा भी ट्रांसफ़र कर सकती हूँ, इसकी जो डेटा ट्रांसमिशन स्पीड है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। प्रोवाइड बेटर नॉइस इम्यूनिटी, और बैंडविड्थ इसकी देखो कितनी ज़्यादा है, ten G B P S. हाँ, जियो फाइबर अंडर वाटर भी, राइट। चलिए, expensive as compare to other guide. अब देखो ये सब कुछ मुझे प्रोवाइड कर रही है, लॉन्ग डिस्टेंस भी दे रही है और डेटा सिक्योरिटी भी दे रही है, स्पीड भी ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली इसकी जो कॉस्ट है वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, एक्सपेंसिव है। Need special care while installation, इसको इंस्टॉल करते टाइम हमें ध्यान रखना चाहिए। अब नेक्स्ट मेरे पास जो आती है that is unguided media, ठीक है। अब तक हमने तीनों टाइप के कौन से पढ़े, गाइड मीडिया, गाइडेड मीडिया या फिर आप कह सकते हो वायर्ड मीडिया। अब हमारे पास आते हैं अनगाइडेड। अनगाइडेड कह सकते हो या फिर आप कह सकते हो वायरलेस मीडिया, ठीक है। इसमें हम फोर पॉइंट्स पढ़ेंगे, कौन कौन से। एक तो हम पढ़ेंगे इंफ्रारेड, उसके बाद आता है आपका माइक्रोवेव, नेक्स्ट मेरे पास आएगा रेडियो वेव्स और लास्ट मेरे पास आएगा सैटेलाइट, ठीक है। ये चीज़ें हमें पढ़नी है। अब देखो इंफ्रारेड कौन सी होती है, आप लोगों ने टीवी का रिमोट देखा है, उसके आगे वो छोटा सा बल्ब सा होता है ना, टीवी का रिमोट हो गया, एसी का रिमोट हो गया, वहाँ पर आपकी कौन सी यूज़ होती है, इंफ्रारेड रेज यूज़ होती है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, let suppose this is my T V remote, ठीक है। तो आगे छोटा सा बल्ब सा होता है, अगर आप उसके आगे हाथ लगा दो, बीच में कोई भी ऑब्स्टेकल दे दो, तो वो आपकी इंफ्रारेड रेज वर्क काम नहीं करती। ये इनका जो डिस्टेंस जो ये कवर करती हैं बहुत स्मॉल रहता है, generally with in a room. दूसरे रूम में जा कर के तो हम इधर टीवी का रिमोट नहीं ऑन कर सकते, या दूसरे के घर में जाके अपने घर का एसी तो ऑन नहीं ऑन कर सकते ना, ठीक है। तो ये आपकी क्या होती है, इंफ्रारेड रेज। तो the infrared light transmits data through the air and can propagate through a room but will not penetrate walls. Means दीवार के उस तरफ या फिर कोई भी ऑब्स्टेकल आ गया बीच में तो ये आपका काम नहीं करती, राइट।
It is a secure medium of signal transmission, secure रहता है, कोई दिक्कत नहीं। It is use commonly used in T V remote हो गया, हाँ, और ऑटोमोटिव गैराज डोर्स हो गए, वायरलेस स्पीकर हो गए, यहाँ सब पर आपकी क्या यूज़ होती है, इंफ्रारेड। नेक्स्ट मेरे पास आता है देखो रेडियो वेव्स। रेडियो वेव्स आपका जनरली वर्क करता है फ्रिक्वेंसी पर। आपने एफ एम सुनते हो ना, वहाँ पर हमारी कौन सी होती है, रेडियो वेव्स, ठीक है। तो radio waves and electromagnetic wave within the wavelength between this. The transmission making use of radio frequency is termed as, यहाँ पर आपका जो रेडियो फ्रिक्वेंसीज यूज होती हैं वो यूज़ होती हैं, ये जनरली आपकी जो एफ एम वगैरह आप सुनते हो उसमें यूज़ होती हैं, ठीक है। अब देखो अगर आपने देखा होगा कि बारिश हो रही है या वेदर ख़राब है तो एफ एम में से आवाज़ आने लगती है ना गड़ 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 की, तो that means वो सिग्नल्स क्लियर नहीं आ रहे होते। तो ये जो हमारा आ, क्या बोलते हैं रेडियो वेव्स ट्रांसमिशन है, ये आपका एक तरीके से इनसिक्योर भी है। प्लस अगर मेरे पास radio wave propagation is susceptible to weather effects like rain, thunderstorm, आंधी तूफान, बिजली, बारिश, ये सब हो गया तो उसके जो सिग्नल्स है वो ख़राब होने लगते हैं। यहाँ पर आपका डेटा सिक्योर नहीं है, चारों तरफ डेटा जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास आता है माइक्रोवेव, ठीक है। माइक्रोवेव क्या है, it is a line of sight transmission. Line of sight means कि जो यहाँ पर वो पर्सन जिसको डेटा भेजना है और जो यहाँ पर रिसीवर होगा, दोनों एक दूसरे के आमने सामने होने चाहिए। ऐसा ना हो कि जैसे तुम मुझसे बात कर रहे हो, मैं तुम्हें देखूँ, तुम मुझे देखो, ऐसा ना हो कि मैं इधर देख रही हूँ तुम मुझे देख रहे हो, राइट। तो वो लाइन ऑफ साइट नहीं होता है। लाइन ऑफ साइट मीन्स दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं, दोनों का फेस एक दूसरे की तरफ है, राइट। तो जब microwave transmission is a line of sight transmission है, microwave signals travel at a higher frequency than radio waves and are popularly used for transmitting data over long distances, ठीक है। तो आपका जो डेटा है वो लॉन्ग डिस्टेंस पर ट्रांसफ़र हो जाता है। चलिए इसके advantage, it is cheaper than laying cable और फाइबर, ठीक है। ओशंस वगैरह में आप इसको यूज़ कर सकते हो, आपके जो हिली रीजन्स हो गए वहाँ पर भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आ गया सैटेलाइट लिंक। सैटेलाइट की अगर आपको बहुत दूर दूर मीन्स कॉन्टिनेंट से कंट्री यहाँ पर डेटा ट्रांसफ़र करना हो तो हम वहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, सैटेलाइट। स्पीड ज़्यादा है, कॉस्ट भी ज़्यादा है इसकी, राइट। हमारा आ गया।
The satellite transmission is also kind of line of sight transmission that is used to transmit signals throughout the world. Means all over the world अगर मुझे कोई भी सिग्नल ट्रांसफ़र करने हो तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, सैटेलाइट। अपलिंक सिग्नल ऊपर जाएगा पहले, फिर डाउनलिंक, फिर वो नीचे आएगा यहाँ से, राइट। देखो लाइन ऑफ साइट है, दोनों का फेस क्या है, आमने सामने एक दूसरे की तरफ। माइक्रोवेव आप लोगों का हिली रीजन्स, हिली एरियाज यहाँ पर यूज़ होते हैं। और एडवांटेजेस क्या है सैटेलाइट के, जो एरिया कवर करता है that is quite large, कोई लाइन ऑफ साइट रिस्ट्रिक्शन नहीं है, such as natural mountain, tall building, tower, हर जगह पेनिट्रेट कर सकते हैं। अर्थ स्टेशन आप लोगों ने गूगल मैप्स वगैरह देखे हैं ना, गूगल मैप हो गया, अर्थ वो सैटेलाइट के थ्रू ही आपको वो मैप व्यू दिखाता है। Very expensive as compare to other, installation difficult है। चलिए अब नेक्स्ट आता है नेटवर्क डिवाइसेस। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर है, फटाफट से बता दो। That's great Divyanshu Dev, congratulations. Is it clear now? Till here is it clear? Voice तो ठीक आ रही है Shruti? Is it clear till here? बता दो ज़रा मुझे फटाफट से। Yes, very good. Packet switching देखो, वैसे तो अगर हम थ्योरेटिकल पढ़ें तो बुक्स में लिखा होता है कि जब हम इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करते हैं, इंटरनेट पर जो डेटा ट्रांसफ़र होता है ना, वो आपका पैकेट स्विचिंग टेक्निक को फॉलो करता है, राइट। चलिए नेक्स्ट मेरे पास आता है नेटवर्क डिवाइसेस। नेटवर्क डिवाइसेस में आप लोगों ने क्या क्या पढ़ना है, modem, ethernet card, R J forty five, repeaters, hub, switch, router, gateway, wifi card and then bridge. ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। चलिए अब सबसे पहले मेरे पास देखो नेटवर्क डिवाइसेस में कौन सा आता है, मॉडम। मॉडम क्या होता है, इसकी full form modulator demodulator, M O से मॉड्यूलेटर, डी ई एम से डी मॉड्यूलेटर, ठीक है। अब इसका मेन काम क्या होता है कि देखो आपका जो कंप्यूटर है वो डिजिटल सिग्नल समझ सकता है वन ज़ीरो की फॉर्म में, ये ऐसे होता है, ये ज़ीरो वन फिर ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है। और हम जो हमारा इंटरनेट है वो एनालॉग सिग्नल्स पर चलता है, तो वहाँ पर मुझे कन्वर्जन चाहिए, डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करना है, एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करना है, वो काम मेरा कौन करता है, मॉडम, that is modulator और डीमॉड्यूलेटर।
right. Convert, तो role of modem is to convert digital signals to analog so that computer को समझ में आ सके, और अदर और on the other side it can convert analog signal to digital signals as well. अब मॉडम मेरे पास ना दो टाइप के होते हैं, इंटरनल मॉडम और एक्सटर्नल मॉडम। इंटरनल मॉडम मेरा कंप्यूटर के अंदर फिक्स होता है सी पी यू में, इस तरीके से दिखता है ये, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास R J forty five jack होता है, उसको हम लगाते हैं प्लग यहाँ पर, ठीक है। ये आपका कंप्यूटर के अंदर सी पी यू में फिक्स रहता है। नेक्स्ट एक्सटर्नल मॉडम, ये आप लोगों ने देखा भी होगा, ठीक है। ये आपका अंदर कनेक्ट मीन्स अंदर अटैच नहीं होता। नेक्स्ट मेरे पास आता है R J forty five. R J forty five की फुल फॉर्म होती है registered jack. Yes Tanu, baud rate भी एक्सप्लेन कर देंगे एक बार, जो टॉपिक्स बिल्कुल पीछे रह गए उसको एंड में डिस्कस करेंगे, ठीक है। रजिस्टर्ड जैक तो ये इस तरीके से दिखती है, आपने देखे होंगे ना, इसको दबा करके अंदर डालते हैं जहाँ मुझे इसको इंसर्ट करना हो एन आई सी वगैरह में, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका, इसको हम क्या बोलते हैं, आर जे फोर्टी फाइव, ये आपके आर जे फोर्टी फाइव के कनेक्टर्स हैं। Registered jack eight wire connector हो गया, use to connect computers in ethernet LANs, right. और ईथरनेट कार्ड या फिर आप कह सकते हो it is also known as N I C, that is network interface card. अब देखो जब आपका कंप्यूटर बनता है स्टार्टिंग में, सेकेंड तो चार्ज कर दें, चलो अब देखो जब आपका कंप्यूटर स्टार्टिंग में बनता है, जब मैन्युफैक्चर होता है ना, तो वहाँ पर हर एक कंप्यूटर को एक एन आई सी, एक मैक एड्रेस जिसको हम बोलते हैं, फिजिकल एड्रेस, ठीक है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, एक फिजिकल एड्रेस प्रोवाइड कर दिया जाता है। Media access control MAC address, ये I think six bytes का होता है, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, N I C network interface card. It is a device that is attached to each of the workstation. Workstation means your computer in a network and the server, and helps the workstation establish all important connection with the network. तो ये आपका एन आई सी कार्ड होता है, यहाँ पर आपका आर जे फोर्टी फाइव जो कनेक्टर होता है वो लगता है। अब मेरे पास नेक्स्ट आता है हब और स्विच। अब देखो हब और स्विच का क्या काम होता है। हब मेरे को ना इस तरीके से दिखता है, ये सारे के सारे मैसेज को ना ब्रॉडकास्ट कर देता है। ब्रॉडकास्ट का मतलब क्या होता है, ब्रॉडकास्ट लिस्ट भी बनती थी ना पहले व्हाट्सएप पर, ठीक है। That means आपने एक मैसेज सभी को भेज दिया।
ब्रॉडकास्ट कर दिया। टेलीग्राम चैनल पर मैंने इस वीडियो का लिंक शेयर किया था। ऐसा तो है नहीं हर एक को पर्सनली जाकर पाँच हज़ार बच्चों को मैंने अलग अलग लिंक सेंड किया, नहीं, मैंने अपना ग्रुप पर सेंड किया, वो मैसेज सभी के डिवाइसेस पर पहुंच गया, तो that means मैंने अपना मैसेज क्या कर दिया, ब्रॉडकास्ट कर दिया, एक ही टाइम पर सबको भेज दिया। तो हब भी यही काम करता है। सपोज इसका मैसेज है, इसको भेजना है, ये क्या करेगा, सभी को भेज देगा मैसेज। अब जब सभी को भेज रहे हैं तो क्या डेटा सिक्योर होगा वहाँ पर मेरा? बिल्कुल भी नहीं होगा। हब हैज़ मल्टीपल पोर्ट्स, ये इसके मल्टीपल पोर्ट्स हैं, ये हैं इसके पोर्ट्स, ठीक है। Use to connect multiple computers, इससे देखो ये आपके सारे काफ़ी सारे कंप्यूटर्स कनेक्ट हुए हुए हैं। अनइंटेलिजेंट नेटवर्क डिवाइस, या फिर इसको आप बोल सकते हो हम हब को डम्ब डिवाइस। तुम्हें तो कोई डम्ब नहीं बोलता ना, तुम तो नहीं हो, बट हब हमारा डम्ब डिवाइस है। डम्ब मतलब उसको कुछ नहीं पता, अनइंटेलिजेंट, बेवकूफ़। क्यों है वो ऐसा डम्ब डिवाइस? Because वो एक मैसेज सभी को भेज रहा है, उसको पता होना चाहिए ना कि ये मैसेज किसके लिए मैं उसी को भेजूँ, बट वो ऐसा काम नहीं कर रहा है, वो ये मैसेज ब्रॉडकास्ट कर रहा है। Simply transfer data from one port to another. अब ये देखो, can both send and receive data, ये मैसेज को सेंड भी कर सकता है, रिसीव भी कर सकता है, बट एक टाइम पर या तो ये सेंड करेगा या रिसीव करेगा, दोनों काम एक साथ नहीं कर सकता। मेरे पास दो टाइप के हब्स होते हैं, एक्टिव हब और पैसिव हब। एक्टिव हब क्या करेगा, जब मैं लॉन्ग डिस्टेंस पर डेटा को ट्रांसफ़र कर रही हूँ, सिग्नल्स वीक होने लग जाते हैं, जैसे मेरा रिपीटर होता है ना, सिग्नल्स को एम्पलीफाई करता है, वही काम मेरा ये एक्टिव हब भी कर देगा। It amplifies the signal as as it moves from one connected device to another. These are like repeaters. Passive hub क्या करेगा, कोई सिग्नल्स को रीजनरेट नहीं करेगा, जैसा आ रहा है वैसे का वैसा आगे पास कर देगा, ठीक है। इसकी वर्किंग ऑफ हब देखो, hub is a multiport repeater which broadcast all information to all other ports and it is also called as non intelligent और dumb device. It causes unnecessary traffic. Obviously traffic unnecessary create हो रहा है because वो मैसेज सभी को जा रहा है। Hub can send or receive information but it can not do both at the same time. Same time पर दोनों काम ये नहीं कर सकते। नेक्स्ट मेरे पास आता है स्विच। स्विच हमारा हब से थोड़ा स्मार्ट है, ठीक है। ये क्या करेगा, जिसको मैसेज भेजना है सिर्फ उसी को भेजेगा, बाकी सबको नहीं भेजेगा, ठीक है। A switch is a device that is used to segment network into different sub networks or LAN segments. It is responsible for filtering. Filtering means transforming data in a specific way and for forwarding packets between LAN segment. जो intended receiver होगा उसी को भेजेगा, उसके अलावा ये सबको मैसेज नहीं भेजेगा। एम्पलीफाई का मतलब होता है कि जब मैं लॉन्ग डिस्टेंस पर डेटा ट्रांसफ़र करती हूँ, मेरे जो सिग्नल्स हैं ना वो वीक होने लगते हैं, तो उन सिग्नल्स को वापस से रीजनरेट करने के लिए, एम्पलीफाई करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम लोग रिपीटर्स का यूज़ करते हैं, राइट।
अब वर्किंग ऑफ स्विच देखो, a switch has same job as that of a hub. काम तो ये भी वही करेगा, ठीक है, मल्टीपल कंप्यूटर्स कनेक्ट होते हैं, but switch is a smart device. ये अपना स्मार्टनेस के साथ काम करता है। It can identify the intended destination, इसको पता है कि मुझे मैसेज कहाँ पर भेजना है, and send the information only to the target computers instead of all the computers connected with that switch. No unnecessary traffic generated, अब यहाँ पर तो कोई अननेसेसरी फालतू का ट्रैफिक नहीं जा रहा। Can send and receive information at same time, ये अपना जो है इन्फॉर्मेशन को सेंड भी कर सकता है, रिसीव भी कर सकता है, दोनों काम ही एक साथ भी कर सकता है। रिपीटर्स क्या होता है? It is a device that amplifies और restore signals for long distance transmission. जब भी मुझे लॉन्ग डिस्टेंस पर डेटा को ट्रांसफ़र करना है तो हमारे जो सिग्नल्स हैं वो वीक होने लगते हैं, तो उन सिग्नल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, रीजनरेट करने के लिए, एम्पलीफाई करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? रिपीटर्स, ठीक है। अब देखो हमारा जो एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है ना कि रिपीटर्स कहाँ पर प्लेस करने हैं, तो आप लोग देखोगे आपको जो है कहीं पर डिस्टेंस मिलेगा सेवेंटी मीटर, कहीं पर आप लोग पढ़ोगे हंड्रेड मीटर, तो आप लोग कहते हैं मैडम सेवेंटी मीटर पर रिपीटर्स लगाएं या हंड्रेड मीटर पर लगाएं, तो ऑन एन एवरेज आप सेवेंटी टू हंड्रेड मीटर लेकर के चल सकते हो। आप अगर इनकी रेंज पर जाओगे ना, वो नेट पर भी सर्च करोगे लैन की रेंज कितनी, आपको अलग अलग दिखाएगा, ठीक है। सो ऑन एन एवरेज है ये कि आप सेवेंटी टू हंड्रेड मीटर के बीच में आप रिपीटर यूज़ कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट मेरे पास क्या आता है? ब्रिज। ब्रिज का मतलब क्या होता है? A bridge is a device that lets you link two networks together. देखो ये हमारा कब यूज़ होगा ब्रिज? अगर मेरे पास सेम नेटवर्क सेम प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं, सेम नेटवर्क है, लैन और लैन, वैन और वैन, मैन और मैन, सेम नेटवर्क यूज़ हो रहा है और सेम प्रोटोकॉल यूज़ हो रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर आपका क्या होगा? ब्रिज यूज़ होगा। Bridges are smart enough to know which computers are on which side of bridge, so they only allow those messages that, that need to go to the other side to cross the bridge. मतलब एक मेरे पास नेटवर्क ये है जहाँ पर चार कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं, ठीक है। एक नेटवर्क मेरे पास ये है जहाँ पर मेरे पास फाइव कंप्यूटर्स हैं। एक नेटवर्क मेरे पास ये है जहाँ पर ये इतने सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं। यहाँ पर मैंने लगा दिया ब्रिज।
Bridge इन तीनों नेटवर्क से कनेक्ट है, ठीक है। अब ये वाली लाइन पढ़ो। अब सपोज करो इसने मैसेज भेजना है एक पर्स कंप्यूटर पर रिसीवर को जिसका एड्रेस यहाँ पर है, तो इसको पता रहता है कि मेरे को ये जो एड्रेस है ना ये मुझे इस नेटवर्क पर मिलेगा या इस नेटवर्क पर मिलेगा, तो ये उसी नेटवर्क में आगे फॉरवर्ड करता है, दूसरे वाले को नहीं फॉरवर्ड करेगा। तो bridges are smart enough to know which computers are on which side of bridge. इनके पास एक कंप्लीट राउटिंग टेबल बनी होती है कि किस सिस्टम का क्या I P address है, तो इनको पता रहता है ब्रिज को which computers are on which side of the bridge. So they only allow those messages that need to get to the other side to cross the bridge. Bridge can handle networks that follow the same protocol. ये आपका तब यूज होगा जब वो सेम प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं, राइट। ये आपका एग्जाम्पल है ब्रिज का। नेक्स्ट मेरे पास आता है राउटर। राउटर का देखो क्या काम है। सपोज आपने एक जगह से दूसरी जगह पर जाना है, आपने क्या करना है, दिल्ली से गुड़गांव जाना है। आपके पास एक ये वाला रास्ता है जाने का, एक डायरेक्ट है जाने का, एक यहाँ के थ्रू है जाने का। तो आप क्या देखोगे कि कौन सा मुझे सबसे शॉर्टेस्ट पाथ लगेगा, जहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा ना हो मैं वो रूट फॉलो करूँगा। तो सेम मेरे पास क्या है, राउटर। ये आपका सेम नेटवर्क और डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हों तब यूज़ करते हैं। ब्रिज तो क्या कह रहा था, सेम नेटवर्क सेम प्रोटोकॉल, और राउटर क्या कहता है, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हों तब ये यूज़ करेंगे, राइट। और the router is responsible for forwarding data from one network to a different network. ये देखेगा कि अगर सेंडर ने रिसीवर को डेटा सेंड करना है तो कौन सा बेस्ट पॉसिबल पाथ है, रूट है उस पर्टिकुलर मैसेज को सेंड करने के लिए, जहाँ पर ट्रैफिक कंजेशन भी कम है, ट्रैफिक इतना नहीं है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस भी हो। ये कौन डिसाइड करेगा, हमारा router. If the destination is unknown to a router, it sends the traffic to another router which knows the destination. Next मेरे पास आता है gateway. Gateway is a device that connects dissimilar network. अगर मेरे नेटवर्क ही अलग अलग हैं, लैन ने वैन को करना है सेंड, तो हम क्या यूज़ करेंगे वहाँ पर, गेटवे। आप सिर्फ इतना ध्यान रखो, अगर मुझे डिसिमिलर नेटवर्क में डेटा ट्रांसफ़र करना है तो हम कौन से नेटवर्क डिवाइस को यूज़ करेंगे, gateway, right. It establishes an intelligent connection between a LAN with completely different structure, right. WiFi card क्या होता है आप लोगों का, ये आप लोगों का वाईफाई कार्ड है, ठीक है, ऐसा दिखता है ये। और similar to Ethernet card but it allows our computers to connect with other devices without wire, that is for wireless connectivity. क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर है? हाँ, ये सारे के सारे आपके नेटवर्क डिवाइसेस हैं बच्चे। Twenty four hour music.
प्रोटोकॉल का मतलब होता है सेट ऑफ रूल्स जो आप लोगों ने फॉलो करने हैं। आप लोगों का स्कूल में प्रोटोकॉल सेट होते हैं ना कि एट ओ क्लॉक तक शार्प आप लोगों ने स्कूल में पहुंच जाना है, टू ओ क्लॉक आपकी छुट्टी हो जाएगी, इतना आपका लंच टाइम है, विदाउट I card नहीं जाना है, और क्लास पास बने हुए हैं तो पास लेकर के जाना है। पेरेंट्स घर में रूल सेट कर देते हैं, खाना बनाते खाना खाते टाइम फ़ोन नहीं यूज़ करना है। तो ये सब क्या है, कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल्स। सिमिलरली हमारे नेटवर्क में भी प्रोटोकॉल्स हैं। जब हमारे कंप्यूटर्स आपस में एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो वो भी कुछ प्रोटोकॉल्स को, कुछ रूल्स को फॉलो करते हैं। क्लियर हुआ बच्चे? आज से पढ़ना स्टार्ट किया, फॉलो करूँ? हाँ हो जाएगा Henish Prajapati ji. Yes Tanu, how explain router. Router क्या होता है बच्चे कि बेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा है पैकेट को भेजने का, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको दिल्ली नोएडा दिल्ली गुड़गांव का एग्जांपल दिया, आपने एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर जाना है, आपके पास जाने के काफ़ी सारे मेथड्स हैं जाने के, मेथड्स भी नहीं पाथ। आप ये देखोगे शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा है, या जहाँ पर ट्रैफिक ना हो मैं वहाँ से जाऊँ, ठीक है। तो सेम अगर सपोज करो ये आपका क्या है, नेटवर्क है, ये सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं, ठीक है। अब सपोज करो इस कंप्यूटर एक ने, इस वाले ने इसको डेटा सेंड करना है। अब एक तो ये वाला पाथ है भेजने का, एक ये वाला पाथ है भेजने का, एक ये वाला पाथ जा रहा है, ठीक है, और हो सकता है कि ये वाला पाथ भी चला जाए, काफ़ी सारे पाथ हैं। तो राउटर क्या डिसाइड करेगा, बेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा है, कि मेरे को जो अपना डेटा ट्रांसफ़र करना है तनु, उसके लिए बेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा रहेगा। ये कई बार ये देखते हैं कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा है, जहाँ पर डिस्टेंस कम है वहाँ से ये डेटा को ट्रांसफ़र कर देगा। प्लस ये देखेगा कि वहाँ पर मेरा ट्रैफिक कंजेशन ना हो, जहाँ पर ट्रैफिक कंजेशन नहीं है वहाँ पर ये डेटा को ट्रांसफ़र करेगा, right. How to learn this, इसको लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, आप इनको समझो, you can write it in your own language as well. Plus जब हम कल इसके परसों पी वाई क्यूज़ करेंगे ना, तो ये और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं। चलो क्लियर, वेरी गुड। कितने टॉपिक रहते हैं, सिलेबस उठाओ, नाइनटी नाइन यहाँ तक हमारा हो चुका है बच्चों, नेटवर्क डिवाइसेस तक।
ठीक है, हमारा इवोल्यूशन ऑफ नेटवर्किंग हो गया, डेटा कम्युनिकेशन टर्मिनोलॉजीज हो गया, ट्रांसमिशन मीडिया हो गया, नेटवर्क डिवाइसेस हो गया और नेटवर्क टोपोलॉजीज, ये तीन टॉपिक्स रहते हैं बच्चे। Not exactly like Shaitan Singh, but हाँ डेफिनेटली जो मेरे पास नेटवर्किंग के बाकी नोट्स हैं वो मैं सेंड कर दूंगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। And those who have not join the Telegram channel link, उनको मैं लिंक शेयर कर देती हूँ, आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Just a second, done. जो आपको पिन मैसेज दिख रहा है, this is for the link of my Telegram channel, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। एस क्यू एल बच्चे हमारा स्टार्ट होगा today twenty four, twenty five को ऑफ है, twenty six P Y Qs networking है, ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट होगा बच्चे एस क्यू एल। चलो अब हम नेक्स्ट आ जाते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is network topologies. तो नेटवर्क टोपोलॉजी देखो क्या कहता है। टोपोलॉजी देखो पहले तो क्या होता है, it is an art of connecting different computers in a network. Art समझते हो, ड्राइंग, ठीक है। अब ये क्या है मेरे पास, आर्ट ऑफ कनेक्टिंग, एक कला, different computers in a network. अब तक मैं क्या कर रही हूँ कि मेरे पास एक से ज़्यादा कंप्यूटर्स हैं, मैं ऐसे कनेक्ट कर रही हूँ। सपोज मेरे पास चार कंप्यूटर्स हैं, अब तक मैं सिर्फ आपको क्या कह रही हूँ, मेरे पास चार कंप्यूटर्स हैं, नेटवर्क के थ्रू मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। मैं ऐसे कनेक्ट कर सकती हूँ या फिर मैं ऐसे भी कनेक्ट कर सकती हूँ, दो कंप्यूटर ऊपर दो कंप्यूटर नीचे, ठीक है। या फिर मैं इनको सर्कुलर फॉर्म में कनेक्ट कर सकती हूँ, ठीक है। तो मैं इन कंप्यूटर्स को किस तरीके से कनेक्ट कर रही हूँ ना, उसको हम क्या बोलते हैं, topology. Now types of topology, ring topology, bus topology and star topology. वैसे तो और भी होती है, मैश टोपोलॉजी हो गई, ठीक है, तो बट आपके सिलेबस में ये है तो हम यही कवर करेंगे। सबसे पहले मेरे पास आता है बस टोपोलॉजी। अब देखो बस का काम क्या है, आप लोग बस पर जाते हो ना, एक जगह से उठा करके दूसरी जगह पहुंचा दिया जाता है आपको बिठा करके वहाँ पर, ठीक है। तो सिमिलरली हमारा क्या है, बस टोपोलॉजी। अब अगर मैं ये चीज़ पढ़ूंगी तो शायद आपको पहले समझ में ना आए, तो हम पहले इसका डायग्राम देखें। This is my bus topology. Bus topology में क्या आपके पास एक बैक, इसको मैं बैकबोन वायर बोलती हूँ। बैकबोन मीन्स कि जिस पर मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क क्या है, डिपेंड है।
राइट। अब क्या होगा मेरे पास, सपोज इस कंप्यूटर ने इसको क्या करना है, डेटा ट्रांसफ़र करना है, इस वायर के थ्रू होगा, इसको डेटा ट्रांसफ़र करना है इस वाले को, ठीक है। तो इस केबल के थ्रू आपका डेटा क्या हो जाएगा, ट्रांसफ़र हो जाएगा, राइट। अब सपोज करो मेरा एक कंप्यूटर जो है यहाँ पर करप्ट हो गया, काम करना उसने बंद कर दिया, तो क्या वहाँ पर मेरा पूरा नेटवर्क करप्ट हो गया, मीन्स मेरा पूरा नेटवर्क स्टॉप हो गया? नहीं। ये जो मैं पॉइंट्स बता रही हूँ आप इसके एडवांटेज में लिखोगे कि अगर मेरे पास एक भी कंप्यूटर करप्ट हो जाता है तो मेरा पूरे नेटवर्क पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वहीं अगर मेरी जो ये बैकबोन वाली वायर है ना, यही करप्ट हो जाती है, इसी में कुछ फॉल्ट आ जाता है, तो मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क वहाँ पर स्टॉप, वो काम करना बंद कर देगा, ठीक है। अब इसकी डेफिनेशन देखो, all the nodes are connected to a main cable called backbone. अगर मैं आपको इसका स्ट्रक्चर रिमाइंड कराऊं तो ऐसे कनेक्ट हैं सारे के सारे कंप्यूटर्स, ठीक है। नोड्स मीन्स ये आपके computer system are connected to a main cable, इससे कनेक्ट हैं सारे के सारे। This is known as your backbone. If any node has to send some information to any other node, it sends the signal to the backbone. Means अगर इसने इसको मैसेज सेंड करना है तो ये बैकबोन जो वायर है इसी के थ्रू मैसेज सेंड होगा। The signal travels through the entire length of the backbone and is received by the node for which it is intended. पूरी बैकबोन जितनी उसकी लेंथ होती है पूरे पे वो आपका डेटा क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है। एडवांटेजेस क्या है, इसको इंस्टॉल करना ईजी है, it requires less cable length and hence it is cost effective. Cable length इसमें मेरी ज़्यादा नहीं लगती। Failure of a node does not affect the network. अगर मेरी एक नोड करप्ट भी हो जाती है, फेल हो जाती है, तो मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क वहाँ पर स्टॉप नहीं होगा। डिसएडवांटेज क्या है कि अगर जो मेरी केबल फॉल्ट हो जाती है, कौन सी केबल, वो बैकबोन वाली, अगर जो मेरी बैकबोन वाली केबल है उसी में कोई फॉल्ट हो जाता है तो मेरा पूरा का पूरा network stop. At a time only one node can transmit the data. एक टाइम पर एक ही नोड जो है वो डेटा को ट्रांसफर कर सकती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है स्टार टोपोलॉजी, ठीक है। अगेन इसको रीड आउट करने से पहले we will see the structure या फिर इसका डायग्राम। अब देखो आपका स्टार टोपोलॉजी में क्या होगा, स्टार होता है ना, उसी फॉर्म में ये कनेक्ट रहेंगे। इसमें आपका एक सेंट्रल सर्वर होता है, राइट। इसी सेंट्रल सर्वर से सारे के सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट होते हैं। वो कम्युनिकेट भी किसकी हेल्प से करते हैं, ये सेंट्रल सर्वर की हेल्प से, राइट। अब सपोज करो इस कंप्यूटर सिस्टम ने डेटा ट्रांसफ़र करना है किसी दूसरे सिस्टम को, ठीक है। तो किसके थ्रू होगा? हब और स्विच, मीन्स जो सेंट्रल सर्वर है उसके थ्रू। अब फॉर एग्जांपल अगर मेरा कोई कंप्यूटर काम करना बंद कर जाए, ये सिस्टम करप्ट हो गया, मैंने इसको अपने नेटवर्क से हटा दिया, तो क्या मेरा पूरा नेटवर्क स्टॉप हुआ वहाँ पर? नहीं, मेरा बाकी का नेटवर्क चलता रहेगा। वहीं अगर मैं बात करूँ, अगर जो मेरा हब और स्विच है उसी में कोई दिक्कत आ जाए, उसी में फॉल्ट आ जाए, तो वहाँ पर मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क क्या हो जाएगा? Stop, right. So in star topology each node is directly connected to a hub or switch. If a node has to send any information to any other node, तो किसके थ्रू डेटा को ट्रांसफर करेगा? हब और स्विच के थ्रू। एडवांटेजेस कैसे हैं? इसको इंस्टॉल या सेटअप करना ईजी है। अगर किसी में फॉल्ट आ जाता है तो उसको भी मैं इजीली डायग्नोज कर सकती हूँ। If one link fails the network can still function. और अगर आपका हब या स्विच ही फेल हो गया तो पूरा का पूरा नेटवर्क मेरा क्या हो जाएगा? वहीं पर स्टॉप हो जाएगा। It requires more cable length as compare to bus topology, right. Next मेरे पास आता है ring topology. Ring topology means ये आपका सर्कुलर फॉर्म में रहता है, ठीक है। अब इसमें आपका डेटा ऐसे ट्रांसफ़र हो रहा है। Now let suppose ये वाले कंप्यूटर सिस्टम काम करना बंद कर गया, ठीक है, और मेरा ऐसे क्लॉकवाइज डेटा ट्रांसफ़र हो रहा था, तो यहाँ पर क्या मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क करप्ट नहीं हो गया? इस अगर सपोज ये इसको डेटा कैसे भेजेगा, आगे कैसे जाएगा, ठीक है, तो ये आपका किसके अंडर आता है? Ring topology. In ring topology every computer is connected to the next computer in the ring और each transmit the signal what it receive from the previous computer. Means ऐसे जा रहा है, जो इसने पिछले कंप्यूटर से रिसीव किया वो आगे फॉरवर्ड कर देगा, फिर इसने जो पीछे से रिसीव किया वो आगे फॉरवर्ड कर देगा। इस तरीके से ये डेटा ट्रांसफ़र होगा। अगेन इसको भी इंस्टॉल करना, सेटअप करना ईजी है। Easy to detect the problem कि कहाँ पर डिफ़ॉल्ट फॉल्ट आया वो भी इजीली बता देगा ये मुझे। All data flows in one direction, या तो क्लॉकवाइज या anti clockwise. Reducing the chance of packet collision. अगर दोनों डायरेक्शन में डेटा ट्रांसफ़र होता रहेगा तो पैकेट कोलाइड होएगा, टकराव होएगा वहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए आपका जो इसमें डेटा है वो ओमनी डायरेक्शन में एक ही डायरेक्शन में जाता है। It is slower than the star topology. Star topology में तो क्या था, एक सेंट्रल हब या स्विच से कंप्यूटर्स कनेक्टेड थे, अगर इसने इसको डेटा ट्रांसफ़र करना है इस हब के थ्रू हो जाता है डायरेक्ट। इसमें तो क्या है, रिंग टोपोलॉजी में ये सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं, इसने इसको डेटा भेजना है तो इस दोनों के थ्रू होकर के आएगा, तो टाइम लग रहा है ना, इसलिए ये आपका थोड़ा सा क्या है, स्लो है। The entire network will be impacted if one work station shuts down. अगर एक भी कंप्यूटर सिस्टम मेरा करप्ट हो जाता है तो वहाँ पर मेरा पूरा का पूरा नेटवर्क स्टॉप हो जाएगा। क्लियर हुआ?
चलो रिंग टोपोलॉजी हो गया। नेक्स्ट मेरे पास आता है ट्री टोपोलॉजी। ट्री में आपका क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ बस और स्टार टोपोलॉजी, दो का ये कॉम्बिनेशन है। अब देखो यहाँ पर आपका बस टोपोलॉजी भी है। बस टोपोलॉजी ये है, ये आपकी वो बैकबोन वाली केबल वायर होगी, राइट, और ये आपका क्या हो गया, स्टार टोपोलॉजी हो गया। ये एक पूरा नेटवर्क, ये आपको स्टार टोपोलॉजी दिख रहा है कि एक हब और स्विच बीच में लगा हुआ है और उससे सारे कनेक्टेड हैं, और ये फिर सारे एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो ट्री टोपोलॉजी के आपका कॉम्बिनेशन है of star and bus topology. इसमें क्या होगा, अगर let suppose करो ये पूरा का पूरा नेटवर्क काम करना बंद कर गया, this one this one, अगर ये पूरा का पूरा काम करना बंद कर गया, पूरा नेटवर्क तो स्टॉप नहीं होगा, सिर्फ ये चार कंप्यूटर जो आपस में कनेक्ट है वहाँ पर प्रॉब्लम आएगी। वहीं अगर मेरी ये बैकबोन वाली वायर ही करप्ट हो जाती है, this one, तो तो मेरा वो आपस में सिर्फ कनेक्ट कर पाएंगे, एक दूसरे में से वो आपस में फिर कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। क्लियर हुआ? तो टोपोलॉजी भी इतना था। अब हम आ जाते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is network protocol. Thank you so much Lavanya Mishra ji, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, thank you. चलो फटाफट से बता दो, यहाँ तक क्लियर है? हाँ यस निशा झा, ये टॉपिक आपका I P में भी है बच्चे, है ना? कुछ टॉपिक्स निशा अगर आपको लगे कि I P में और इसमें डिफरेंट है या कुछ रह गया है तो डेफिनेटली आप उसको कवर अप कर लेना। प्लस हमारा जो एस क्यू एल है वो भी आपका मोस्टली सेम है, बट कुछ फंक्शंस हैं आपके स्ट्रिंग वगैरह के जो आपके I P में है और सी एस में नहीं है, ठीक है। बट हाँ जो सेम है वो डेफिनेटली बेनिफिशियल रहेगा बच्चे। एग्जाम में बस टोपोलॉजी अपना सिलेबस में देखना बच्चा। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बस स्टार और ट्री है, फिर भी मैंने आप लोगों को रिंग टोपोलॉजी करा दी। चलिए हाँ, रिंग टोपोलॉजी सुबह सिद्धार्थ वैसे सिलेबस में नहीं mention, but to be on safer side हमने कर लिया इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मेरे पास आता है टॉपिक नेटवर्क प्रोटोकॉल्स। प्रोटोकॉल्स देखिए हमारे पास कौन कौन से हैं, H T T P S, F T P, P P P, S M T P, T C P I P, P O P, H T T P S, Telnet and then V O I P. ये प्रोटोकॉल्स हैं जो हम कवर करेंगे।
अब देखो सबसे पहले कि नेटवर्क प्रोटोकॉल्स क्या होता है। अभी मैंने आपको बताया कि protocols means set of rules, कि मैं कोई भी काम कर रही हूँ तो मुझे कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ रहा है। अब जैसे मैं ऑनलाइन क्लास ले रही हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे कुछ प्रोटोकॉल को फॉलो करना पड़ रहा है कि at sharp four P M I have to start the class, ठीक है, और प्लस मैं I am bound to follow that particular topic जो हमने Rock in Board Series का स्केड्यूल बना दिया वो उस दिन पर वो टॉपिक हो जाना चाहिए, ये प्रोटोकॉल है। घर में फैमिली मेम्बर्स को बोल दिया इस टाइम क्लास है, डिस्टर्बेंस नहीं करना है, ठीक है, तो ये कुछ रूल्स सेट कर दिए। ऐसा आपके साथ पेरेंट्स रूल सेट करते हैं घर पर, खाना खाते टाइम फ़ोन नहीं देखना, ठीक है, और स्कूल में बहुत सारे प्रोटोकॉल्स आप लोग फॉलो करते हो, ठीक है। तो ऐसे ही जब हमारे कंप्यूटर्स आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो उसके लिए हमारे पास कुछ काफ़ी सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं। For interaction among this some rules are applied like how and when a device can send and receive data, कि आपका जो डिवाइस है वो कब डेटा को सेंड करेगा, कब रिसीव करेगा, कैसे सेंड करेगा, कैसे रिसीव करेगा, ये सारा का सारा इसके अंडर आता है। Protocol means the rules that are applicable for a network. चलिए, तो सबसे पहले हमारे पास जो प्रोटोकॉल आता है नंबर वन पर, that is H T T P. H T T P की फुल फॉर्म है मेरे पास hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. अब देखो जो भी आपके क्लाइंट और सर्वर आपस में कम्युनिकेट करते हैं, आपने देखा होगा आप इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करो तो क्या लिखा हुआ आ जाता है, H T T P W W W dot Google dot com. आप सिंपल चाहे गूगल डॉट कॉम भी लिख दो तो भी आगे क्या लिखा हुआ आ जाएगा, एच टी टी पी, कोई और प्रोटोकॉल तो नहीं लिखा हुआ था, या H T T P S आ जाता है, राइट। तो that means ये आपका डिफ़ॉल्ट प्रोटोकॉल है कि जब भी आपका क्लाइंट सर्वर से कुछ भी कम्युनिकेट करेगा तो वहाँ पर आपका कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होगा, H T T P. It is a communication protocol for the transfer of information on the internet and the world wide web. जब भी क्लाइंट एंड सर्वर ने एक दूसरे को रिक्वेस्ट सेंड करनी है, क्लाइंट रिक्वेस्ट सेंड करेगा सर्वर को, सर्वर इन रिटर्न उसको क्या करेगा, रिस्पॉन्ड करेगा, राइट। तो क्लाइंट आपका एंड यूज़र हो गया, सर्वर आपकी वेबसाइट हो गई, इनको आपस में कम्युनिकेट करना है तो वो किसकी हेल्प से होगा, with the help of H T T P protocol, right. Next मेरे पास आता है F T P. F T P stands for file transfer protocol, right. तो जब भी अगर मुझे एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम पर या कहीं पर नेटवर्क में फाइल को ट्रांसफ़र करना है तो उस टाइम पर मेरे पास कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होगा, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, राइट। अब अगर क्या है मुझे सपोज फाइल को शेयर करना है, अपलोड करना है, डाउनलोड करना है, तो आपका कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होगा, F T P. It allows transferring of file from one system to another, like uploading of file from local machine to web server using F T P client. Upload मतलब आपके सिस्टम से डेटा सर्वर पर भेजना, डाउनलोड मतलब सर्वर से डाउनलोड कर रहे हो अपने सिस्टम पर, राइट।
नेक्स्ट मेरे पास आता है T C P I P protocol, हम पढ़ चुके हैं, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। टी सी पी का मेन काम क्या होता है बच्चे, ध्यान है वो हमने पैकेट का करा था कि सारा डेटा पैकेट्स के फॉर्म में डिवाइड होगा। तो टी सी पी प्रोटोकॉल क्या करेगा, पैकेट्स को असेंबल करता है, रीअसेंबल करता है, पैकेट्स के फॉर्म में डिवाइड करता है। ये सारा का सारा काम कौन करेगा, T C P protocol, right. Assembling reassembling का काम। I P protocol क्या काम करता है कि ये देखते हैं कि किस पर्टिकुलर इस पे I P address है सभी सिस्टम का, तो ये देखेगा कि जो डेटा सेंड करना है मुझे वो किस सिस्टम पर करना है, डेस्टिनेशन सिस्टम हमारा कौन सा है, right. Internet protocol is responsible for providing address of each computer and performing routing. Each packet is assigned with destination I P address. Next मेरे पास आता है P P P. P P P stands for point to point protocol, ठीक है। Point to point means it is a communication protocol of data link layer. देखो हमारे पास ना काफ़ी सेवन टाइप की लेयर्स होती हैं, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, application layer, इस तरीके से। तो मेरे पास क्या है, हमारे पास ना वैसे आपने आपके सिलेबस में है नहीं, ये ओ एस I model है, ठीक है, तो बट वहाँ पर हमारी कुछ लेयर्स होती हैं, तो ये डेटा लिंक लेयर पर काम करता है। That is use to transmit multi protocol data between two directly point to point connected computers. ये आपस में डायरेक्टली कनेक्ट हैं एक दूसरे से, फिर आप यहाँ पर जो डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हो वो आपका कौन सा होता है, P P P, that is point to point protocol. Next मेरे पास आता है simple mail transfer protocol, S M T P. S M T P means simple mail transfer protocol. It is a set of communication guidelines that allow software to transmit an electronic mail over the internet. आप इंटरनेट पर मेल ट्रांसफ़र करते हो, मैसेजेस सेंड करते हो, तो वो आपका वहाँ पर कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होता है, एस एम टी पी। देखो it is a program used for sending messages, receiving के लिए नहीं लिखा है, जब हम मैसेज सेंड कर रहे हैं तब, रिसीविंग के लिए दूसरा प्रोटोकॉल यूज़ होगा रिसीवर एंड पे। एस एम टी पी अगर आप मैसेज को सेंड कर रहे हो तो कौन सा प्रोटोकॉल है, S M T P. Next है मेरे पास I M A P. I M A P क्या है, internet message access protocol. Now see the definition. I M A की फुल फॉर्म हो गई, it is a standard protocol for accessing email from local server. Local server होता है, वहाँ से मुझे ईमेल को एक्सेस करना हो तो कौन सा प्रोटोकॉल यूज होगा, I M A P. It is a client server protocol in which email is received and held for the user by internet server. Email receive हो रहा है और कहाँ पर है वो, सर्वर के पास। As this require only a small data transfer, तो ये आपका अगर इंटरनेट कनेक्शन स्लो है तो भी ये काम करेगा।
Only if a user request to read a specific message then it will be downloaded from the server. Means ये सेंडर ने सारे इतने सारे मेल्स भेज दिए, ये सारे के सारे किस पर आ गए, आपके सर्वर पर आ गए, ठीक है। So only if a user request to read a specific message, अब यूज़र को लगता है कि ये सारे मैसेज सर्वर पर आ गए, ये वाला रीड करना है, तो ये क्या करेगा, इस मैसेज को सर्वर से डाउनलोड कर लेगा और फिर इसको क्या करेगा, रीड कर लेगा। नेक्स्ट मेरे पास आता है P O P three, post office protocol. ये थ्री आपका क्या है, कुछ नहीं है, वर्जन है, राइट। तो यहाँ पर क्या, it is a client server protocol in which email is received and held for you by your internet server. देखो सेंडिंग के लिए S M T P protocol था, रिसीविंग एंड के लिए क्या है मेरे पास, P O P three. तो periodically you check your mail box on the server and download any email. आप अपना क्या करोगे, टाइम टू टाइम अपना मेल बॉक्स सर्वर चेक करोगे, अगर आपको लगता है मेल है तो आप उसको डाउनलोड करके रीड आउट कर लोगे। It also allows to download the received message on local machine using a tool like Outlook वगैरह को यूज़ करके आप अपना मैसेज को डाउनलोड या फिर मेल को डाउनलोड कर सकते हो। सो that अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं भी आपने डाउनलोड करके रख लिया तो आप उसको रीड आउट कर सकते हो। The advantage is that once messages are downloaded, तो user can cut the internet connection और फिर हम उसको अपनी टाइम के अकॉर्डिंग रीड आउट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रोटोकॉल मेरे पास होता है V O I P. V O I P protocol आपका कहाँ यूज़ होता है? अगर मैं बात करूँ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आप लोग कर रहे हो, वीडियो कॉल कर रहे हो, ठीक है, वॉइस कम्युनिकेशन कर रहे हो, तो वहाँ पर आप लोगों का क्या यूज़ होता है, V O I P protocol. It uses packet switching, store and forward concept use कर लेते हो आप इसमें। नेक्स्ट मेरे पास आता है रिमोट लॉगिन। रिमोट लॉगिन का मतलब क्या होता है कि आप यहाँ बैठ करके कोई दूसरा सिस्टम एक्सेस कर रहे हो। आप लोगों ने स्काइप का नेम सुना होगा, ठीक है, हम किसी दूसरे का सिस्टम एक्सेस कर रहे हैं, so that means this is known as the remote login. हाँ, टीम व्यूअर हो गया, एनीडेस्क हो गया, टेलनेट हो गया, राइट, ये सारे आपके किसके एग्जाम्पल्स हैं, रिमोट लॉगिन। रिमोट लॉगिन का मतलब क्या है, सपोज आपके सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप घर बैठे हो, आप अपना ये टीम व्यूअर इंस्टॉल करो, मैंने भी टीम व्यूअर इंस्टॉल करा, आईडीज़ दोगे, पासवर्ड दोगे, तो अपनी स्क्रीन से अपने घर बैठे हुए मैं वहाँ पर आपका सिस्टम एक्सेस कर सकती हूँ, उसमें कोई मैं अपना आपको गाइड कर सकती हूँ कि वो काम कैसे करना है।
right. Telnet क्या, it is one of the earliest remote login protocol. तो रिमोट लॉगिन के लिए जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है, मीन्स रिमोट लॉगिन सॉफ्टवेयर तो कौन सा हो गया, टेलनेट, स्काइप वगैरह, और वहाँ पर आप लोगों का जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है that is telnet. क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर है? फिर हमारा सिर्फ ये लास्ट टॉपिक रह जाएगा इन टर्मिनोलॉजीज को याद करना। Thank you so much Bani Girdhar. Short forms तो एनी how याद हो जाएंगी, बट इनकी डेफिनेशन में डिफरेंस लर्न रखना मुश्किल है। We use to mix two definition. बच्चों जब मैं कह रही हूँ कि आप डेफिनेशन मिक्स नहीं करोगे तो आप कैसे कह रहे हो कि आप डेफिनेशन मिक्स कर दोगे, हैं Prince? And you know what, इसका सॉल्यूशन बच्चे पता है क्या है प्रिंस, कि एक तो देखो कल क्लास है नहीं तो आप इसको एक बार थॉरली रीड आउट कर लेना। सेकेंड थिंग देखो, अगर आप इस टाइम पर बुक उठाओगे ना, आपको I think hundreds of pages, hundred pages का चैप्टर आराम से मिलेगा, ठीक है। तो आप क्या करना, अगर आप टेलीग्राम चैनल पर हो तो मैं मेरे पास कुछ पीडीएफ फाइल्स हैं, ठीक है, जिसमें आपको मैं शेयर कर दूंगी, वो नेटवर्किंग अच्छे से थ्योरेटिकल पोर्शन रीड आउट कर लेना, राइट। खुद से नोट्स बनाने, स्लाइड देख करके आप खुद से नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हो। सेकेंड थिंग बच्चे, अगर आपको फिर भी लग रहा है तो इसका कोई भी पी वाई क्यू मत छोड़ना। अगर आपने इसके सारे पी वाई क्यूज़ कर लिए तो डेफिनेटली ये चैप्टर में आप इजीली टेन मार्क्स को स्कोर कर सकते हो। क्लियर हुआ बच्चों? हाँ, ट्राई अकाउंट वही वाला इनपुट ले सकते हो। श्रुति, ब्रिज आप लोगों का बेटे सेम नेटवर्क और सेम प्रोटोकॉल मीन्स तब यूज़ होगा। ब्रिज में आपके डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हो सकते हैं। गेटवे, गेटवे में आपके डिसिमिलर नेटवर्क्स होंगे, मीन्स लैन और मैन दोनों अलग टाइप के नेटवर्क हैं, अलग प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा गेटवे यूज़ होगा। लैन और लैन सेम नेटवर्क है, सेम प्रोटोकॉल यूज़ हो रहा है, तो ब्रिज यूज़ होगा। पी ओ पी थ्री आपका पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल है। इसमें क्या है कि आपने मीन्स मैसेज पहुंच गए, अब आपने क्या करा, सर्वर से मैसेज को डाउनलोड करके अपने पास रख लिया। अब आपने डाउनलोड कर लिया, जब अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं भी है तो भी आप उसको रीड आउट कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट मेरे पास आ जाता है टर्म डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, सबने सुन रखा है। इसकी फुल फॉर्म होती है मेरे पास वर्ल्ड वाइड वेब। हाँ बेटा, के आर why we, मैं आपको नोट सेंड कर दूंगी, मैं काफ़ी सारे पीडीएफ फाइल सेंड कर दूंगी नेटवर्किंग कंसेप्ट की, ठीक है। जहाँ से आप लोगों को इजी लगे वहाँ से पढ़ लेना और बोलो, ठीक है।
चलिए, डब्ल्यू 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 क्या होता है मेरे पास? World wide web. इसको सबसे पहले किसने बनाया था? This person Tim Berners Lee, ठीक है। डब्ल्यू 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 देखो क्या होता है, आप इंटरनेट पर कोई भी डॉक्यूमेंट देख रहे हो, इतने सारे वेब पेजेस स्टोर हैं सर्वर पर, वो सारे आपस में लिंक्ड हैं, कलेक्शन एक दूसरे का। तो ये ये सब आप किसकी हेल्प से एक्सेस कर पा रहे हो? With the help of W W W. चलिए, it is a collection of linked documents और pages stored on millions of computers and distributed across the internet. Attributes क्या है मेरे पास डब्ल्यू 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 के? यूज़र फ्रेंडली है, ठीक है, हर ब्राउज़र पर आपका ये वर्क करेगा ईजिली। मल्टीमीडिया डॉक्यूमेंट भी होते हैं, ऐसे नहीं है सिर्फ टेक्स्ट ही टेक्स्ट है, ऑडियो वीडियो टेक्स्ट एनिमेशन सब कुछ है। हाइपर लिंक्ड और हाइपर टेक्स्ट दोनों चीज़ें होती हैं। इंटरेक्टिव है, यूज़र से इनपुट लेना हो तो भी हम ले सकते हैं, राइट। टेलनेट आप लोगों को पता लग गया क्या होता है? It is an internet utility that allows you to log on to remote computer. अगर आपको अपने रिमोट कंप्यूटर मीन्स जो किसी दूसरी लोकेशन पर कंप्यूटर है उसको एक्सेस करना हो तो वहाँ पर आपका क्या यूज़ होता है? टेलनेट। वेब ब्राउज़र क्या होता है बच्चों? Difference between active hub and repeater. हाँ, हब में जो आपका हब होगा ना उसमें मेरे पास वो मल्टी पोर्ट होता है, काफ़ी सारे पोर्ट्स होते हैं सिस्टम जिससे कनेक्ट होता है सुकन्या। बट रिपीटर मेरा एक डिवाइस है, वो आपका जो सिग्नल आ रहे हैं उसको एम्पलीफाई करेगा और फिर उसको रीजनरेट करके वापस आगे भेज देगा। चलिए, मैंने आपकी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री वाली computer networking की प्लेलिस्ट देख ली है, तो मुझे ये देखने की ज़रूरत है या नहीं? सी बच्चे कहीं से मर्जी देखो, ये वाली वीडियो देखो, चाहे Rock in Board Series की पिछले वाली वीडियो देखो, चाहे कंप्यूटर नेटवर्क की कंप्लीट प्लेलिस्ट देखो, जहाँ से समझ में आ जाए वहीं से कर दो, ठीक है। बस एक चीज़ ध्यान रखना बेटा प्रखर, पी वाई क्यूज ज़रूर लगाना इस चैप्टर, राइट। ओके, मेरे को आंसर दे दिया आप लोगों ने वेब ब्राउज़र का, which display pages. तो वेब ब्राउज़र आपको पता है आपका एक तरीके का ना सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। Web browser is a software which is use to access the website. आप अपना W W W dot Google dot com open करते हो, ठीक है, वेबसाइट ओपन कर रहे हो, उसके लिए पहले आपने ब्राउज़र ही तो ओपन किया होगा ना। अब इसके ना एग्जाम में एक मिस्टेक जो नहीं करनी, अगर एग्जाम में आता है define web browser, give an example, तो वेब ब्राउजर में ना आपने गूगल का एग्जाम्पल मत लिखना, Google is your search engine, right. So आप लोग गूगल के एग्जाम्पल नहीं लिखोगे। वेब ब्राउज़र आपके कौन कौन से, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, गूगल क्रोम हो गया, ओपेरा हो गया, एप्पल सफारी हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया। All these are examples of your web browser, right. So it is a software which is used to access the website. Next मेरे पास आता है वेब सर्वर। देखो वेब सर्वर क्या होता है बेसिकली, अगर मैं बात करूं सर्वर की, सर्वर कुछ नहीं, बस एक पावरफुल कंप्यूटर होता है। पावरफुल मीन्स बहुत शक्तिशाली कंप्यूटर। कौन सी पावर है उसके पास कि उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है ना, लाइक रैम हो गया, स्पीड हो गई, वो बहुत फास्ट होएगा, स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होएगी, राइट। तो अब web server is a W W W server that responds to the request made by the web browser. जो भी आप लोगों के वेब ब्राउज़र रिक्वेस्ट करेगा उसको ये क्या करेगा, रिस्पॉन्ड करेगा, राइट। नेक्स्ट मेरे पास आता है U R L. U R L means uniform resource locator. देखो जैसे आप लोगों का अपना एक एड्रेस होता है जहाँ पर आप लोग रहते हो, सिमिलरली हर एक वेबसाइट, हर एक वेब पेज का क्या होता है, एड्रेस होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, U R L. Each website has a unique address which is called as the U R L. हर एक वेबसाइट का अपना एड्रेस होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, U R L. U R L means uniform resource locator. इसका जो सिंटेक्स रहता है, देखो सबसे पहले तो टाइप, टाइप मीन्स प्रोटोकॉल, यहाँ पर आपका H T T P, F T P जो सा प्रोटोकॉल यूज़ कर रहे हो वो होगा। फिर आएगा एड्रेस ऑफ the server, फिर उस फाइल की लोकेशन। ये आपका क्या हो गया, complete path, that means U R L. Next मेरे पास आता है डोमेन नेम। देखो हम कोई भी वेबसाइट बनाए मुझे डोमेन लेनी पड़ती है, ठीक है। It refers to the type of domain in which they are categorized into, like dot com, dot E D U, dot M I R, dot net, dot T V, dot biz, dot O R G, dot gov, dot co. ये सारी की सारी आपकी क्या है, डोमेन्स हैं जो डॉट के बाद लगती है, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास आता है वेब पेज। अब देखो आप इंटरनेट पर जितना मर्जी कोई भी वेब, कोई भी सर्च करते हो, कुछ भी सर्च करते हो, वो पेजेस ओपन होते हैं ना, उसको हम क्या बोलते हैं, सारे के सारे आपके क्या हैं, वेब पेज हैं। तो a single page in a website is called as the web page. Website क्या होता है, a collection of related web pages is called website. जो रिलेटेड वेब पेजेस का कलेक्शन है उसको हम क्या कहते हैं, वेबसाइट्स। होम पेज क्या होता है, कोई भी वेबसाइट ओपन करो, किसी भी वेबसाइट का जो फर्स्ट पेज होता है that is known as the home page. आपने सपोज सी बी एस ई की वेबसाइट ओपन करी, जो फर्स्ट पेज होगा उस वेबसाइट का that is known as the home page.
अब नेक्स्ट देखो टर्म मेरे पास क्या आता है, वेब पोर्टल। देखो वेब पोर्टल क्या होता है, एक ऐसी वेबसाइट। अब सपोज करो मैं अपनी वेबसाइट बना रही हूँ तो मैं सारा का सारा कंटेंट डाल दूँगी, ठीक है। या आपने कोई computer science की कोई वेबसाइट ओपन करी, उसमें सी एस रिलेटेड सारा कंटेंट है, वो वेब पोर्टल नहीं है। वेब पोर्टल क्या होते हैं, जो आपको लिंक्स प्रोवाइड करेगा दूसरी वेबसाइट के, ठीक है। It is a website that host other website. इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है गूगल डॉट कॉम। आप गूगल पर कुछ भी सर्च करते हो, आपको डिफरेंट वेबसाइट के लिंक वो प्रोवाइड कर देते हैं। In other words a web portal has hyperlink to many other websites. Google पे कुछ भी सर्च करो, आपको डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के लिंक प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो वो आपका क्या होता है, web portal. Thank you so much N I Sweety Jacob for joining the membership of this channel. Thank you and congratulations to be a part of this YouTube channel, right. चलिए इस चैप्टर के पी वाई क्यू होंगे बच्चे डे आफ्टर टुमारो। नेक्स्ट मेरे पास आता है वेब होस्टिंग। अब देखो वेब होस्टिंग क्या होता है। अब आपने सपोज कोई भी वेबसाइट बनाई, सर्वर पर स्पेस चाहिए तभी वो लाइव होएगी, सबको दिखेगी, पब्लिश होएगी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, web hosting. It is a way of hosting a web server application on a computer system through which the contents are readily available to any web browser. Means आप सर्वर पर स्पेस ले रहे हो एक तरीके से, उसको हम क्या बोलते हैं, वेब होस्टिंग। ऐसा तो है नहीं कि आपने अपने सिस्टम पर वेबसाइट बनाई, लाइव हो गई, ठीक है। सर्वर पर स्पेस चाहिए, होस्टिंग मुझे लेनी पड़ती है, फिर डोमेन भी परचेज करनी पड़ती है, right. So basically the web host allow their customers to place web documents. जो भी आपके H T M L pages हैं, ग्राफिक्स इमेजेस यूज़ किए हैं, जो टेक्स्ट यूज़ कर रहे हो, जो फाइल्स यूज़ कर रहे हो, वो सारा का सारा आप कहाँ पर अपना प्लेस कर सकते हो, उनके सर्वर पर। अब मेरे पास ना फोर टाइप्स की वेब होस्टिंग होती है। कौन कौन सी? फ्री होस्टिंग, वर्चुअल या फिर शेयर्ड, डेडिकेटेड और लास्ट मेरे पास आती है कोलोकेशन। फर्स्ट देखो मेरे पास है फ्री होस्टिंग। फ्री होस्टिंग का मतलब क्या है कि आप free of cost without any charge अपना वेब पेजेस को होस्ट कर सकते हो। If you want to experiment with a site or put up a small personal site for the fun of it, free package will suffice. Means अगर आपको खुद की अपनी वेबसाइट बनानी है या सिर्फ सीखने के लिए बना रहे हो, ठीक है, या फिर कुछ पर्सनल अपने ब्लॉग वगैरह क्रिएट करने हैं, तो वहाँ पर आप लोग अपना फ्री होस्टिंग वाला ले सकते हो प्लान। नेक्स्ट आता है मेरे पास वर्चुअल और शेयर्ड होस्टिंग। इसमें क्या होता है कि your and other website owners shared one server, एक सर्वर है उसको हम लोग शेयर कर रहे हैं। This include sharing the physical server, जो ये फिजिकल सर्वर होगा ये शेयर कर रहे हो, plus and the software applications within the server, इसके अंदर जो मेरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हैं उसको भी मैं क्या कर रही हूँ, शेयर कर रही हूँ।
Share hosting services are affordable होती है, ज़्यादा महंगी तो है नहीं क्योंकि शेयर कर रहे हैं हम लोग। Because the cost to operate the server is share between you and these other owners. Next मेरे पास आती है डेडिकेटेड होस्टिंग। डेडिकेटेड होस्टिंग का मतलब क्या है? The company wishing to go online rents an entire web server from a hosting company. कि जो होस्टिंग कंपनी है मैं उससे क्या कर रही हूँ, सर्वर रेंट पर ले रही हूँ। रेंट का मतलब समझते हो ना, पैसे दो और server low. This is suitable for companies hosting larger website. अगर कोई लार्ज अपनी बहुत बड़ी वेबसाइट बना रहा है तो वहाँ पर वो अपना डेडिकेटेड होस्टिंग ले सकते हैं। डेडिकेटेड होस्टिंग ध्यान रखना ये किस पर बेस्ड है, हम रेंट पर एक सर्वर लेते हैं, पैसे दो सर्वर लो, पैसे दो सर्वर लो, ठीक है। This allows for faster performance as you have all the server resources entirely. मैं कुछ शेयर नहीं कर रही ना, मैं अपना सर्वर शेयर कर रही हूँ ना मैं सर्वर के रिसोर्सेज को शेयर कर रही हूँ, तो इसकी जो स्पीड है, परफॉर्मेंस है, वो क्या होगी, फास्ट होएगी। और प्लस अब इसकी जो कॉस्ट है वो भी कम्प्लीटली मुझे बियर करनी है। शेयरिंग में तो हाफ हाफ खर्चा आ रहा था, इसमें सारा का सारा मेरा ही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास आता है को लोकेशन होस्टिंग। उसमें तो मैंने किराए पर सर्वर ले लिया था, पैसा दो सर्वर लो। को लोकेशन होस्टिंग में क्या है, you will purchase your own server. मैं अपना सर्वर पूरा का पूरा क्या कर लूँगी, परचेज कर लूँगी, ठीक है। And have it house at a web host facilities. You will be responsible for the server it's. अब सर्वर की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहेगी, हमारी रहेगी। अब होस्टिंग सर्विस हमारे पास है, पूरा का पूरा सर्वर कंट्रोल हमारे पास है। You can install any scripts और एप्लीकेशंस you need. Clear हुआ यहाँ तक? Is it clear बच्चों? फटाफट से बता दो। चलिए नेक्स्ट मेरे पास आता है H T M L. The web document is written. अब देखो हमारे जितने भी वेब पेजेस हैं किसी ना किसी प्रोग्राम प्रोग्रामिंग तो नहीं कहेंगे, किसी ना किसी लैंग्वेज में लिखे जाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, एच टी एम एल। और एच टी एम एल की फुल फॉर्म क्या है मेरे पास, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या आपने एच टी एम एल पढ़ा हुआ है बच्चों? बताना ज़रा फटाफट से बताओ, H T M L X M L पढ़ा हुआ है कि नहीं पढ़ा हुआ? मैम हमारे सर हमेशा आपको अप्रिशिएट करते हैं। Thank you Vivek Kumar, Dharmendra Singh Thakur sir, okay that's great, thank you and thanks to sir also for recommending this channel. हाँ थोड़ा सा रहता है दक्ष पटेल।
एड्स परेशान कर रही हैं वीडियो ओपन करने के बाद, सॉरी। इसके अलावा तो हम क्या ही कह सकते हैं फ़िलहाल, है ना। कल क्लास नहीं है बच्चे, कल आप लोग रिवीजन करना। हाँ वेरी गुड, टेंथ में पढ़ा था, ठीक है। एच टी एम एल और एक्स एम एल, ठीक है। तो एच टी एम एल में क्या आप लोगों के प्रॉपर टैग्स होते हैं, मीन्स अगर मुझे कुछ बोल्ड में डिस्प्ले कराना है तो मेरे पास बी टैग होता है, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होते हैं, ठीक है। तो एच टी एम एल आपकी किस लिए यूज़ होती है कि अगर मुझे अपने वेब पेजेस क्रिएट करने हैं। ये तो बिल्कुल बहुत बेसिक चीज़ है, सिर्फ एच टी एम एल सीख करके आप अपनी वेबसाइट या वेब पेजेस नहीं बना सकते, उसके लिए मुझे आगे D H T M L, C S S, V B script, JavaScript ये सब सीखना पड़ता है, राइट। और एक्स एम एल क्या है मेरे पास, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। ये जो एक्स है ना, एक्सटेंसिबल का एक्स, ये है फुल फॉर्म में, राइट। तो it it stands for extensible markup language. अब देखो एच टी एम एल और एक्स एम एल में कई बार डिफरेंस भी आ जाता है, right. H T M L stands for hypertext markup language, X M L stands for extensible markup language. और एच टी एम एल में प्री डिफाइंड टैग्स होते हैं, एक्स एम एल में हमारे यूज़र डिफाइंड टैग्स हैं, हम अपना खुद से टैग्स को क्रिएट कर सकते हैं। एच टी एम एल आपका केस सेंसिटिव नहीं है, आप बोल्ड टैग के लिए कैपिटल बी लिखो या स्मॉल बी लिखो, one and the same thing. X M L में हम अपने टैग्स खुद से क्रिएट कर रहे हैं ना, तो ये आपके केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, राइट। इसमें आप सपोज मुझे अपने नेम से एक टैग क्रिएट करना है, कोई दिक्कत नहीं, मैं एंगुलर ब्रैकेट्स में अपना नेम लिखूंगी, ये ओपनिंग टैग हो गया, ये क्लोजिंग टैग हो गया, ठीक है। एच टी एम एल में आपके कुछ टैग्स ऐसे होते हैं जो क्लोजिंग टैग जिसका नहीं होता, सिर्फ ओपनिंग टैग होता है, ठीक है। लाइक आपका बी आर टैग हो गया I think. और जो आपका एक्स एम एल है उसमें आपके ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों टैग होते हैं। डी एच टी एम L देखो क्या होता है, यस बेटे लास्ट है, सिर्फ ये लास्ट टॉपिक, ठीक है Prashant. D H T M L, D H T M L stands for dynamic hypertext markup language. देखो दो चीज़ें होती हैं, स्टेटिक, डायनामिक। स्टेटिक मीन्स जो चीज़ फिक्स है, जिसमें आपके बार बार चेंजेस नहीं हो रहे। डायनामिक मीन्स जिसमें आपके चेंजेस हो रहे हैं, वहाँ पर आपकी डी एच टी एम L आपकी ये वाली लैंग्वेज यूज़ होती है, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, क्रिकेट मैच होता है, अगर किसी वेबसाइट पर लाइव स्कोर चल रहा है, बार बार वो हर एक हर एक बॉल के साथ वो स्कोर चेंज हो रहा है, तो that means वो आपका क्या है, डायनामिक वेब पेज है। न्यूज़ आ रही है, चेंज हो रहा है, ठीक है। और जियोग्राफिक लोकेशंस हो गई, जहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज के रेट्स हो गए, शेयर मार्केट के रेट्स हो गए, ठीक है, उनका प्राइस हो गया, डॉलर का रेट हो गया। तो ये सारी चीज़ें आपकी जहाँ पर आपका डायनामिक वेब पेजेस में चेंजेस होते रहते हैं, तो वहाँ पर आपका क्या यूज़ होता है, D H T M L websites होती है। चलो क्लियर हो गया। If you are having any doubt तो बच्चों you can ask.
को लोकेशन होस्टिंग एक बार और बता दीजिए। ओके, हाँ, को लोकेशन होस्टिंग में क्या है, देखो इसमें तो क्या था वर्चुअल और शेयर्ड में, सपोज आप और मैं, ठीक है खुशी सिंह, आधा आधा शेयर कर रहे हैं होस्टिंग, हाफ प्राइस आपका हाफ प्राइस मेरा, ठीक है। तो हमारे जो सॉफ्टवेयर है वो भी हाफ हाफ, वो भी शेयर हो रहे हैं, फाइल्स हैं वो भी शेयर हो रही हैं। डेडिकेटेड होस्टिंग में क्या मैंने रेंट पर ले लिया सर्वर, को लोकेशन में क्या है खुद से ही परचेज कर लिया, रेंट पर नहीं लिया। जैसे हाउस होता है ना, रेंट पर ले रहे हो, ठीक है, तो रेंट पर लेने का मतलब क्या है कि पैसा दो और मकान में रहो, ठीक है। जब मकान मालिक चाहे तब मीन्स, या फिर जब आप चाहो आप वहाँ से जा भी सकते हो। बट को लोकेशन क्या है कि आप खुद से पूरा का पूरा सर्वर ही परचेज कर रहे हो, फिर सारी सरदर्दी आपकी है, ठीक है। सरदर्दी इन the sense कि सर्वर पूरा का पूरा आपने ध्यान रखना है, फुल कंट्रोल आपका रहेगा, कोई दिक्कत हो जाएगी तो आप देखोगे, राइट। मैम आप जितने क्वेश्चंस कराएंगे उतने करने से हो जाएगा? हाँ बेटे बिल्कुल हो जाएगा, बट देखो ऑब्वियसली प्रैक्टिस आप लोगों को करनी है अपने एंड पर, ठीक है ना। और कोई डाउट बच्चों? बस very good. Hosting not in syllabus, seriously? देखो ये रहा वेब होस्टिंग, कौन कह रहा है होस्टिंग सिलेबस में नहीं है? नाम डिफरेंट है, सिलेबस भी डिफरेंट ही ले देख रहे हो कोई है। होस्टिंग है बच्चे सिलेबस में, ठीक है। ये आप लोगों के सिलेबस का ही स्क्रीनशॉट मैंने लिया है। यस डेफिनेटली इन्फिनिटी हो जाएगा। अगर आपको पाइथन प्रैक्टिस करनी है तो आप अपना पाइड्रॉइड या कोई भी ऐप डाउनलोड करके उसमें प्रैक्टिस कर सकते हो। एक्टिविटी नहीं बच्चे, एक्टिव एंड पैसिव हब कहाँ पर पढ़ा था हमने हब? देखो हब क्या होता है, मेरे पास एक मल्टी पोर्ट डिवाइस है, काफ़ी सारे पोर्ट्स होते हैं इसके अंदर, काफ़ी सारे कंप्यूटर्स कनेक्ट कर सकती हूँ, है तो ये एक डम्ब डिवाइस ही, ठीक है। तो it amplifies the signal, अगर मेरे को बहुत दूर तक डेटा ट्रांसफ़र करना है, राइट, तो यहाँ पर क्या करेगा, मेरे सिग्नल्स वीक हो जाते हैं, तो एक्टिव हब क्या करेगा, आपका एक रिपीटर की तरह काम करता है, ये आपके सिग्नल्स को एम्पलीफाई कर देगा। पैसिव हब ऐसा कोई काम नहीं करता, जैसा डेटा आया वैसा भेज दिया सबको, ठीक है, वो कोई सरदर्दी नहीं ले रहा है। It allows the signal to pass from one computer to another without any change. तुम्हारे टीचर ने नहीं पढ़ाया, कोई बात नहीं, हमने पढ़ा दिया, हम भी तो आप ही के टीचर हैं। चलो क्लियर हो गया सभी स्टूडेंट्स को यहाँ तक? कोई डाउट बच्चों? Difference between I M A P and P O P three.
हम्म देखो ये है तो मेलिंग से रिलेटेड। अगर मुझे मेल सेंड करना हो तनु, तो मेरे पास simple mail transfer protocol S M T P, if I want to send the mail, ठीक है। I M A P क्या है और पी ओ पी थ्री, ये भी देखो होते तो दोनों रिसीविंग एंड के लिए हैं, जब मुझे मैसेज को रिसीव करना है, मेल को रिसीव करना है, ठीक है। और इसमें क्या है कि अगर मुझे मैसेज चाहिए तो मीन्स डाउनलोड करना है तो help help for the user by internet connectivity चाहिए, बट उसमें मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है। अगर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, पहले डाउनलोड कर लो, फिर इंटरनेट हटा दो, फिर आप उसको रीड आउट कर सकते हो। तो I hope सभी बच्चों को ये नेटवर्किंग वाला चैप्टर क्लियर हो गया होगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने चैट सेक्शन में पिन कर दिया बच्चों। Most probably by today night आपको मैं काफ़ी सारे पीडीएफ फाइल सेंड कर दूंगी नेटवर्किंग की, जहाँ से आप लोगों को ईजी लगे। Definitely you can refer any P D F file for your revision purpose, ठीक है। इस वीडियो के थ्रू आपने नोट्स बनाने हैं, बना सकते हो। प्रीमियम नोट्स का एक्सेस लेना है, you can join the membership of this channel. ये हमारे यूट्यूब चैनल का लिंक है बच्चों, अगर सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, शेयर नहीं किया वो भी कर दीजिए। This is the link of my Telegram channel and if you want तो you can follow me on Instagram and the Facebook as well, ठीक है। तो सबसे पहले इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर देना, फिर वीडियो शेयर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। अगर रिकॉर्डेड देख रहे हो या फिर लाइव देख रहे हो, मेक श्योर कि आप वीडियो को यहाँ से लाइक करे बिना नहीं जाएंगे। इतना तो बनता है ना, इतनी गुरु दक्षिणा आप लोगों से बनती है तो हमारा हक भी है कहना, ठीक है। सो मेक श्योर कि अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे और please do share your views in the comment section as well. इंतज़ार रहेगा आप लोगों के कमेंट्स का मुझे। और मिलते हैं डे आफ्टर टुमारो। कल क्लास नहीं होगी, ट्वेंटी फिफ्थ मार्च, ये हमारा रॉक इन बोर्ड सीरीज का स्केड्यूल है। No live class tomorrow, you have to do self study revision and happy Holi to all of you from my side. May God fill your life with colours. जैसे होली के रंग होते हैं ना, ऐसे ही आपका जीवन रंगों से खुशियों से भरा रहे। आप हमेशा खुश रहो, मुस्कुराते रहो, हैप्पी रहो, हेल्दी रहो, ठीक है। जो चीज़ जो आपकी इच्छा हो भगवान आपकी सारी इच्छाएं पूरी करे, ये हमारा आशीर्वाद है, ठीक है। चलिए, my blessings are always with you. बहुत अच्छे से एग्जाम में करोगे। तो see you day after tomorrow at sharp four P M और हम स्टार्ट करेंगे हमारे P Y Qs of networking, right. तब तक पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, थोड़ी बहुत होली भी खेल लीजिए, बट पढ़ना भी ज़रूरी है, right. All the best, bye bye.